Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग आ, जो हम लोग अपना लेक्चर पढ़ रहे थे pharmaceutical dosage form, ठीक है ना, लेक्चर चैप्टर नंबर फाइव, जिसका हम लोग नेक्स्ट लेक्चर लेके आए हैं liquid oral preparation में इमल्सन्स, ठीक है ना। इससे पहले सस्पेंशन को हम लोगों ने समझ लिया था। तो इमल्सन्स क्या होते हैं, इसको पहले हम थोड़ा सा, मैं एक बार तुम लोगों को थोड़ा ब्रीफ कर दूं इमल्सन्स क्या है, कैसे समझेंगे इमल्सन्स को। तो ओके, सिंपली होता क्या है, दो ऐसे लिक्विड इमल्सन्स में क्या रहेंगे, टू लिक्विड्स। क्या रहेंगे, टू लिक्विड्स। बिल्कुल दिमाग में सेट कर लेंगे, दो लिक्विड रहेंगे, ठीक है, और दो लिक्विड ऐसे होंगे जो आपस में मिक्स नहीं होंगे। Two liquids do not mix. दूसरी क्वालिटी क्या है, दो लिक्विड होंगे और ये आपस में मिक्स नहीं हो सकते। एग्जाम्पल के तौर पर अगर हम बात कर लें ऑयल एंड वाटर, क्या इनको आप लोग मिला सकते हो? नॉर्मल तौर पे, नॉर्मल तौर पे ये नहीं मिलेंगे, ठीक है ना, आसानी से नहीं मिलते ये। तो हम लोगों ने क्या किया, सपोज एक ये रहा हमारा वाटर, ठीक है, और ये रहा हमारा ऑयल, ठीक है ना। अब हम चाहते हैं कि ये दोनों आपस में मिक्सअप हो जाए। तो होता क्या है, हम लोग एक थर्ड पार्टी का इस्तेमाल करते हैं। थर्ड पार्टी मतलब एक तीसरी चीज की सहायता लेते हैं, और वो होता है हमारे पास क्या, इमल्सिफाइंग एजेंट, ठीक है ना। वो क्या है हमारे पास, दिस, ये क्या है, this is emulsifying agent. ये क्या होता है, इमल्सिफाइंग एजेंट। इसके पास ऐसी क्षमता है कि ये अपने दोनों तरफ, मतलब एक तरफ एक्वस यानी कि पानी, वाटर क्या हो गया एक्वस, और एक तरफ क्या हो गया ऑयल यानी कि नॉन एक्वस। तो अगर मैं इसको पूरा बना दूं तो एक तरफ क्या है, इसका क्षमता है कि ये पानी को अपने अंदर चिपका सकता है, और एक तरफ क्या है, ये ऑयल को अपने साथ अटैच करवा सकता है। अब ये आपस में हम कह सकते हैं क्या, चिपक गए, यानी कि जो ऑयल और वाटर में दुश्मनी थी, बीच में तीसरा दोस्त आया, दोनों ने दोनों का हाथ पकड़े और अब तीनों साथ चल रहे हैं। तो अब ये क्या है, अब हम इसको क्या करेंगे, जब मिक्स करेंगे तो कुछ इस तरह की लेयर बनेगी। अब हम देख सकते हैं यहां पर जब हम इसको मिक्स करेंगे तो ये कुछ इस तरह की लेयर हम समझ सकते हैं करके कि, या फिर यूं कह लें, एक ये बात कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। तो होता क्या एक्चुअली, या फिर यूं कह लें, इसको थोड़ा सा और डिटेल में समझें कि ये वाटर है, ठीक है ना, और इसके ऊपर क्या होगा, जो ये है इमल्सिफाइंग एजेंट, ये अपनी एक कवरिंग कर लेगा। क्या कर लेगा, अपनी एक कवरिंग कर ली, ठीक है। थोड़ा सा इसको मैं पतला कर लेता हूं, समझने में आसान रहेगी। ये इसके ऊपर क्या कर रहा है, अपनी एक कवरिंग कर ले रहा है, ठीक है। और अब ये क्या तैयार हो गया है, एक ऐसा ड्रॉप बन गया है कि जब मैं इसको अब किसमें डालूंगा, एक ऐसे मीडियम में जिसमें चारों तरफ क्या है, ऑयल ही ऑयल है, ये इजीली क्या हो जाएगा, उसके अंदर डिसॉल्व हो जाएगा। इजीली क्या हो जाएगा, डिसॉल्व हो जाएगा। तो यहां पर हम लोग जो, जैसे ये यहां पर क्या है, सॉल्वेंट, और ये क्या हो गया, सॉल्यूट। तो यहां पर सॉल्यूट और सॉल्वेंट के लिए कुछ अलग से नाम इस्तेमाल होते हैं। क्या नाम है, सॉल्वेंट को हम लोग क्या बोलते हैं, डिस्पर्जन मीडियम। याद करो क्या बोलते हैं, डिस्पर्जन मीडियम, ठीक है ना। सॉल्यूट को क्या बोलते हैं, डिस्पर्स्ड फेज। याद आ गया, ठीक है ना। बस इतनी सी कहानी है। अब इसका इस्तेमाल इस तरह की चीजों को क्यों मिक्स करते हैं, क्यों हम emulsion बनाते हैं, क्या क्या इनके और यूज है, क्या क्या एप्लीकेशन है वगैरह वगैरह, सारी बातें इस लेक्चर में कवर अप हो जाएंगी। तो बेसिकली emulsion का ये फंडा है, दो ऐसी लिक्विड्स, emulsion मतलब दो ऐसे लिक्विड्स जो आपस में डिसॉल्व नहीं होते हैं, उनको हम लोग क्या करते हैं, एक तीसरे एजेंट इमल्सिफाइंग एजेंट की हेल्प से उनको आपस में मिक्स करवाते हैं। क्लियर है, emulsion क्लियर हो गया, टू लिक्विड्स जो आपस में डिसॉल्व नहीं होते हैं और इमल्सिफाइंग एजेंट। स्टार्ट करें अब, अब आ जाते हैं यहां पर हम लोग। तो क्या बोल रहे हैं, an emulsion is a mixture of two और मोर लिक्विड। अच्छा, दो से ज्यादा लिक्विड भी हो सकते हैं। दैट इज नॉर्मली अनमिक्सेबल, जो कि आमतौर पे अनमिक्सेबल है, मिक्स नहीं होते हैं, एंड अनब्लेंडेबल, ब्लेंड मतलब मिक्स नहीं होना। It is a, it is a term used in chemistry. ये जो टर्म है, ये टर्म कहां इस्तेमाल होता है, केमिस्ट्री में। कौन सा, emulsion का। कि emulsion एक ऐसी चीज है दो लिक्विड का जो मिक्स नहीं हो सकते हैं। इट मींस, इसका मतलब दैट इन एन emulsion, की किसी emulsion में the dispersed phase and dispersion medium, ऊपर बताया मैंने अभी, आर बोथ लिक्विड, दोनों के दोनों क्या होंगे, लिक्विड। ये तुम्हारा वन मार्क्स क्वेश्चन आ सकता है, बताओ दोनों डिस्पर्स्ड फेज और डिस्पर्जन मीडियम दोनों आपस में क्या है, लिक्विड है। There is two basic type of emulsion. Emulsion के दो टाइप होते हैं, ऑयल इन वाटर और वाटर इन ऑयल, है ना, पढ़ा होगा। ऑयल को यानी कि ऑयल थोड़ा है और वाटर ज्यादा है, या इसका उल्टा वाटर थोड़ा है और ऑयल ज्यादा है। पानी को ऑयल में मिला रहे हो कि ऑयल को पानी में मिला रहे हो, ठीक है। ऑयल इन वाटर में वाटर मेरा सॉल्वेंट हो जाएगा, ऑयल सॉल्यूट हो जाएगा। वाटर इन ऑयल में ऑयल सॉल्वेंट हो जाएगा, ऑयल, वाटर सॉल्यूट हो जाएगा, यानी कि डिस्पर्स्ड फेज और ये डिस्पर्जन मीडियम, ये dispersed medium and this is dispersed phase. Clear है बातें?
तो ये कुछ बात हमने एक तरह से समझने की कोशिश की केमिस्ट्री के टर्म में। अब अगर हम बात करें डेफिनेशन के हिसाब से, अपने pharmaceutics के हिसाब से ले लें, तो कह रहा है emulsion is an thermodynamically unstable. बेटा वन मार्क्स क्वेश्चन के लिए मार्क करेंगे, थर्मोडायनेमिकली अनस्टेबल है। emulsion जो तैयार कर दिया है हमने, कभी भी आइसक्रीम लेना, आइसक्रीम को हीट कर देना, फिर तुम देखोगे आइसक्रीम बहने लगती है। ज्यादा हीट करोगे तो थोड़ी देर बाद पानी अलग हो जाएगा, उसकी क्रीम अलग हो जाती है, होता है ना। आ, क्रीम वो ले लो, क्या कहते हैं, मक्खन ले लो, हीट कर दो, पानी सारा उड़ जाएगा, केवल क्रीम क्रीम अब बदल जाती है, फिर उसमें सॉलिड पार्टिकल अलग होता है, घी अलग निकल जाता है, सब खराब हो जाता है, मतलब वो फिर बटर नहीं रह जाता है, ठीक है। तो हीट करने पर ये अनस्टेबल है, ये डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, ठीक है। एक थर्मोडायनेमिकली अनस्टेबल सिस्टम है consisting of at least two immiscible, immiscible मतलब जो आपस में मिक्स ना हो, liquid phases one of which is dispersed, एक डिस्पर्स्ड होता है एज अ ग्लोब्यूल ड्रॉपलेट्स की फॉर्म में, ठीक है ना, एक ड्रॉप के फॉर्म में डिस्पर्स होगा दूसरे के अंदर, ठीक है। यहां पर क्या है, ये लिक्विड डिस्पर्स हो रहा है किसके अंदर, ऑयल के अंदर, ठीक है। एक डिस्पर्स होगा एज ग्लोब्यूल ड्रॉपलेट की फॉर्म में in the other liquid phase stabilised by third substance, और तीसरे सब्सटेंस के द्वारा ये सिस्टम को स्टेबलाइज किया जाता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, इमल्सिफाइंग एजेंट। क्या कहते हैं, इमल्सिफाइंग एजेंट, जिससे कि आपस में चिपके रहें, अलग-अलग ना हो। बात समझ में आ रही है, ठीक है। अब कह रहा था ड्रॉपलेट फेज, ड्रॉपलेट मतलब यहां पर क्या हो गया, सॉल्यूट, यानी कि हम जिसको मिला रहे हैं, यानी कि डिस्पर्स्ड फेज, मीडियम नहीं, इज कॉल्ड डिस्पर्स्ड फेज। तो ड्रॉपलेट फेज जो ड्रॉप के रूप में जाएगा उसे हम डिस्पर्स फेज कहेंगे और इंटरनल फेज कहेंगे। And the liquid in which droplets are dispersed, जिसके अंदर ड्रॉप्स डाले जा रहे हैं, ठीक है, उसको हम लोग क्या कहेंगे, एक्सटर्नल और कंटिन्यूअस फेज या dispersion medium, dispersion medium. Clear है। The particle size of the dispersed phase commonly range from 0.1 micrometer से 100 माइक्रोमीटर का एक जनरली एक रेंज रहती है डिस्पर्स्ड फेज की। एंड emulsion, ठीक है, in an emulsion oil and water can be forced to mix, so instead of forming two separate layer. कह रहा है किसी emulsion में ऑयल और वाटर को जबरदस्ती मिक्स किया जाता है और बजाय वो दो सेपरेट लेयर बनाने के बजाय, ठीक है ना, small droplet of one liquid are spread throughout the other, दो अलग-अलग बाउंड्री नहीं बनती है। इसमें होता क्या है, एक small droplet of one liquid, जब हम जबरदस्ती मिक्स करने की कोशिश करते हैं तो एक के छोटे-छोटे ड्रॉप्स दूसरे के उसमें क्या होते हैं, फैल जाते हैं दूसरे लिक्विड में, ठीक है। जो ड्रॉप बनते हैं उसको डिस्पर्स फेज का बनता है और जिसके अंदर वो फैलता है, ये ड्रॉप बन के इसके अंदर फैलता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, कंटिन्यूअस फेज कहते हैं, यानी कि डिस्पर्जन मीडियम। तो सिंपल सी बात समझे, मेरे पास दो फेज थे, फेज ए फेज बी। अब थोड़ी देर के लिए कुछ ही मान लेते हैं इसको हम लोग, फेज ए को मान लो क्या, ऑयल मान लो, और बी को क्या मान लो, वाटर मान लो। हमने इसको मिक्स करने की कोशिश की, तो जब ये मिक्स होने की कोशिश आती है तो ये क्या करता है, फेज असल में सरफेस टेंशन होता है, सरफेस टेंशन एक फेज का कॉन्सेप्ट है जिसकी वजह से छोटे छोटे ये गोले में टूट जाता है। जब बहुत तेज मिक्स करते हैं तो क्या होता है, छोटे छोटे, देखा ना कभी ऑयल को पानी में मिलाओ तो छोटे छोटे पार्ट्स में टूट जाता है। मिक्स हुआ एक बार को, लेकिन जैसे छोड़ेंगे ये ऑयल वापस से अलग हो जाएगा, ऑयल वापस से क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा। लेकिन वहीं अगर मैं यहां पर क्या ऐड कर दूं, इमल्सीफाइंग एजेंट, क्या ऐड कर दूं, इमल्सीफाइंग एजेंट, ठीक है ना। तो अब इमल्सीफाइंग एजेंट ने इसके ऊपर क्या बना लिया, कवरिंग बना ली, ब्लैक ब्लैक वाली देख रहे हो। अब ये इसके मिला देंगे तो अब ये इसके अंदर पड़ा रहेगा, क्योंकि अब इनमें आपस में क्या होगी, दोस्ती हो गई है। इसने इसको पकड़ा हुआ है, इमल्सीफाइंग एजेंट ने इस कंटिन्यूअस फेज को पकड़ा हुआ है, बदले में साथ साथ में इसको भी पकड़ा हुआ है। इमल्सीफाइंग एजेंट डालने के बाद ये ड्रॉपलेट्स इसके अंदर मिक्स होकर के रह जाते हैं। बात समझ में आ रही है? तो क्या है, two immiscible liquids not emulsified, इनको इमल्सीफाई नहीं किया है, जो ए वाला पार्ट है, ठीक है, and emulsion of phase B disperse in phase A. अब इमल्सीफाइंग एजेंट का इस्तेमाल नहीं किया है, हमने मिक्स करने की कोशिश की तो मिक्स तो हुए जब मिक्स किया, लेकिन जैसे ही हटाया मिक्सर, हिला रहे थे, छोड़ा, ये तुरंत ऊपर आ जाएंगे ड्रॉप, ठीक है। सी क्या है, अनस्टेबल emulsion स्लोली सेपरेट, क्योंकि ये अनस्टेबल है, धीरे धीरे वो वाला पार्ट अलग हो गया और ये वाला पार्ट अलग हो गया, यानी कि डिस्पर्स्ड फेज अलग हो गया, डिस्पर्जन मीडियम अलग हो गया। लेकिन जैसे ही हम लोग क्या करते हैं, इमल्सीफाइंग एजेंट का इस्तेमाल करते हैं, and the emulsifying agent black film, यहां पे किससे दिखाया गया है, ब्लैक फिल्म से इमल्सीफाइंग एजेंट को दिखाया जा रहा है। Places itself on the interface, interface मतलब बीच में, दो का इंटरफेस, दो चेहरे के बीच में, एक चेहरा ये, एक चेहरा ये, इसके बीच में आकर के अपने आप को ये फंसा लेता है इस तरीके से, ठीक है। तो आ, ये क्या करेगा, दोनों के बीच में अपने आप को सेट कर लेता है, फेज ए और फेज बी के बीच में, एंड स्टेबलाइज the emulsion, और emulsion को स्टेबलाइज कर देगा। अब ये इसके अंदर घुल गया। Clear concept. Emulsion को थोड़ा सा इमेजिनेशन करना जरूरी है, इमेजिनेशन नहीं करोगे फिर दिक्कत देगा। अब आगे आते हैं, अकॉर्डिंग इंडियन फार्माकोपिया आईपी के according oral emulsions are oral liquids. Oral emulsions क्या होते हैं? Emulsion का मतलब एक तरह से लिक्विड ही है, ओरल लिक्विड है, ठीक है ना। और ये भी किसी कैटेगरी में आएगा, सॉल्यूशन की कैटेगरी में आएगा। Oral emulsions are oral liquid containing one or more active ingredients. इसी के अंदर हम लोग जब ये सस्पेंशन हमारा तैयार हो गया, सॉरी emulsion, तो इसी के अंदर हम लोग कुछ एक्टिव इंग्रेडिएंट्स को ऐड करते हैं अगर जरूरत है तो, and are stabilized oil in water dispersion, ठीक है ना। और उसको हम ऑयल इन वाटर जो डिस्पर्जन होता है उसको क्या कर देते हैं, स्टेबलाइज कर देंगे। Either or both phases of which may contain dissolved solids.
ठीक है, आइदर और बोथ फेजेस, ऐसा हो सकता है कि या तो दोनों फेजेस में कुछ सॉलिड डिजॉल्व हो रखे हैं या किसी एक में, यानी कि हमने क्या किया, हमको कोई चीज मान लो कोई चीज डिजॉल्व करी तो हो सकती है कोई चीज वाटर सॉल्युबल थी तो वो पानी वाले पार्ट में डिजॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब मान लो कोई चीज कैसी है, ऑयल सॉल्युबल है तो वो ऑयल वाले पार्ट में डिजॉल्व हो जाएगी। बात समझ में आ रही है? तो सॉलिड पार्टिकल है, जैसा भी सॉलिड पार्टिकल होगा, अगर ऑयल में डिजॉल्व होता होगा तो ऑयल में डिजॉल्व हो जाएगा और आ, पानी में डिजॉल्व होता होगा तो पानी में डिजॉल्व हो जाएगा। ठीक है ना, बात समझ में आ रही है? तो सिंपल सी बात है, क्या कह रहा है, oral emulsions are oral liquid, oral emulsions oral liquid होते हैं containing one or more active ingredients, इनके अंदर कुछ एक या एक से ज्यादा एक्टिव इंग्रेडिएंट्स होते हैं, and are stabilized oil in water dispersion. ठीक है ना, ये oil in water stabilized dispersion होते हैं। यहाँ पे स्पेसिफाई कर दिया क्या, oil in water dispersion. Either or both phase, कोई एक या दोनों फेज के अंदर में कंटेन, उनके अंदर डिसॉल्व सॉलिड हो सकते हैं। सॉलिड में also be suspended in oral emulsions, solid उसके अंदर सस्पेंड भी कर सकते हैं। Emulsions में exhibit phase separation but are easily reformed on shaking. और साथ साथ में कह रहा है, तीसरी चीज क्या बोल दी उसने, ऐसा भी हो सकता है कि जो पार्टिकल हमने डिसॉल्व किया है वो सस्पेंशन के रूप में हमें अलग से दिखाई दे रहा हो, मतलब emulsion अलग और सॉलिड पार्टिकल अलग। और उसके बाद क्या बोल रहा है, emulsions में एग्जिबिट फेज सेपरेशन, हो सकता है कि ये पार्टिकल्स अलग हो जाए, मतलब ये जो ड्रॉप्स हैं ये ऐसे अलग अलग आ जाएँ, लेकिन जैसे हम इसको शेक करेंगे ये वापस से मिल जाएगा अगर स्टेबल सस्पेंशन और emulsion होगा तो। बात समझ में आ रही है? तो emulsion में एग्जिबिट फेज सेपरेशन, इसमें फेज सेपरेशन हो सकता है, but are easily reformed on shaking, जब हिला देंगे तो वापस से ये मिक्स हो जाएगा। क्लियर है, बात समझ में आ गई? ठीक है। Now according USP, United State Pharmacopoeia के हिसाब से अगर बात करें, emulsions are two phase system, ठीक है, टू फेज सिस्टम होता है, in which one liquid is dispersed throughout, एक लिक्विड डिस्पर्स फैला होता है थ्रू आउट दूसरे लिक्विड के अंदर in the form of small droplet, छोटे छोटे ड्रॉपलेट्स के फॉर्म में एक लिक्विड दूसरे लिक्विड के अंदर पूरा फैला हुआ होता है। If oil is the dispersed phase, अगर ऑयल एक डिस्पर्स्ड फेज है and an aqueous solution is the continuous phase, अगर ऑयल डिस्पर्स्ड फेज है और एक्वस सॉल्यूशन यानी कि पानी कंटिन्यूअस फेज है, the system is designated as oil in water, तब हम उस सिस्टम को ऑयल इन वाटर कहते हैं, oil in water emulsion. If water और an aqueous solution is the dispersed phase, अगर वाटर या एक्वस सॉल्यूशन डिस्पर्स्ड फेज है एंड ऑयल और ऑयलिजिनस मटेरियल, ऑयल या कोई और ग्रीसी मटेरियल, ऑयलिजिनस मतलब कोई चिकना मटेरियल, कंटिन्यूअस फेज है, the system is designated as water in oil emulsion. उस केस में हम लोग इसको क्या कहते हैं, वाटर इन ऑयल emulsion कहते हैं। ठीक है, अब emulsions are stabilized by emulsifying agent. Emulsions को स्टेबलाइज करने के लिए इमल्सिफाइंग एजेंट की जरूरत होती है, यानी कि हम बिना इमल्सिफाइंग एजेंट के emulsion के बारे में कल्पना भी नहीं कर सकते, सोच भी नहीं सकते। Emulsion बनेगा ही नहीं बिना इमल्सिफाइंग एजेंट के, ठीक है। दैट प्रिवेंट कोलेसेंस, कोलेसेंस मतलब छोटे छोटे ड्रॉप्स का आपस में जुड़ना। अगर छोटे छोटे ड्रॉप आपस में जुड़ जाएंगे, एक बड़ा ड्रॉप बन जाएगा तो वो सेपरेट हो जाएगा, है ना, मेन सॉल्यूशन से निकल के अलग हो जाएगा। तो prevent coalescence means the merging, merging मतलब मिक्स होना of small droplet into larger droplet, है ना। कोलेसेंस का मतलब क्या हो गया, छोटे छोटे ड्रॉप जो हम लोगों ने यहां देखे हैं, ठीक है। तो होगा क्या, ये छोटे छोटे ड्रॉप आपस में मिल जाएंगे सब, और एक सब ये मिलके एक बड़ा सा बन जाएंगे और ये सेपरेट हो जाएंगे, अलग हो जाएंगे इस टाइप से। ये सेपरेट होकर वापस से ऐसे बन जाएंगे। That is called coalescence. Okay, emulsifying agent जिसको हम सर्फेक्टेंट भी कहते हैं, ठीक है ना, are used to stabilize emulsions by providing a physical barrier around the particle to coalescence, ठीक है ना। तो ये क्या कर रहा है, ये सर्फेक्टेंट होते हैं, ये स्टेबलाइज करते हैं emulsions को by providing a physical barrier. ये एक तरह का फिजिकल बैरियर लगा देते हैं। फिजिकल बैरियर मतलब अब रोक दिया, अब ये दो पार्टिकल चाह करके भी आपस में मिल नहीं सकता क्योंकि इनके बीच में क्या है, इनके बीच में, आ, इमल्सिफाइंग एजेंट लगा हुआ है, तो आपस में जुड़ भी नहीं पाएंगे, ठीक है ना। Surfactant also reduce the interfacial tension, जिसे हम सरफेस टेंशन कहते हैं, बिटवीन द फेजेस, और साथ साथ में दो फेज के बीच का ये इंटरफेशियल टेंशन भी रिड्यूस करता है, thus increasing the ease of emulsification upon mixing, और इस प्रकार उसको इमल्सिफाई यानी कि मिक्स होने में क्या करता है, वो हेल्प करता है, ठीक है। बात समझ में आ रही है। ऑयल और पानी जैसी चीजों को, यानी कि पानी और चिकनी चीजों को मिलाने के लिए इमल्सिफाइंग एजेंट की हमें जरूरत पड़ती है। तो ये अपना थोड़ा डेफिनेशन हो गया लिखने के लिए। जैसे मैंने बताता हूं हमेशा, definitions are very important, definition बहुत ज्यादा पूछी जाती हैं, कम से कम 10 नंबर की डेफिनेशंस आपके पूरे एग्जाम में आती आती हैं, तो डेफिनेशन हर किसी की याद करनी है। एडवांटेज बड़ा आसान है, अनपैलेटेबल ऑयल, ऐसे ऑयल जिनको हम खा नहीं सकते हैं, can be administered in palatable form, इसको हम इस तरीके से पानी में मिला करके बॉडी के अंदर डाल सकते हैं। अनपैलेटेबल ऑयल सॉल्युबल ड्रग्स, ऐसे ड्रग्स जो ऑयल सॉल्युबल है, ऑयल में मिक्स हो जाते हैं लेकिन हम उसको खा नहीं सकते हैं, कड़वे होते हैं, बिटर होते हैं, can be administered in palatable form, उनको हम इस तरीके से ऑयल में डिसॉल्व करके फिर उसका emulsion बना करके पानी के अंदर हम दे सकते हैं। Mask the unpleasant taste, taste को मास्क कर देता है, छुपा देता है जो बुरे टेस्ट होते हैं। इंप्रूव बायोअवेलेबिलिटी, बायोअवेलेबिलिटी इंक्रीज करती है बॉडी के अंदर, ठीक है ना। Antiseptics are found to be more efficacious in oil water emulsion, जो एंटीसेप्टिक्स होते हैं वो ऑयल इन वाटर emulsion में काफी अच्छा काम करते हैं। अगर उनको हम oil in water type emulsion में बनाते हैं तो काफी अच्छा काम करते हैं वो। The aqueous phase is easily flavoured, जो पानी वाला फेज होता है उसको हम इजीली फ्लेवरिंग कर सकते हैं उसकी।
The oily sensation is easily removed, ठीक है ना। जब ऑयल जब जीभ पे लगता है, कुछ मेडिसिन होती हैं ऑयली वाली, वो जब जीभ पे टच होती है तो सेंसेशन से होते हैं, तो वो जब इसके अंदर चला गया पानी के अंदर, emulsion बना दिया, तो उसको हम लोग क्या कर सकते हैं, रिमूव, हट गया वो sensation. The rate of absorption is increase, absorption rate increase कर जाता है। It is possible to include two incompatible ingredients, one in each phase of the emulsion. ऐसा हो सकता है दो इनकॉम्पेटिबल इंग्रेडिएंट्स, है ना, जो आपस में कॉम्पेटिबल नहीं है, आपस में मिक्स करने पे दिक्कत हो सकती है उनको, ठीक है ना, मिक्सिंग में। तो हम उसको एक ऑयल सॉल्युबल होगा तो ऑयल में डिजोल्व करवा देंगे, एक वाटर सॉल्युबल होगा तो वाटर में डिजोल्व करवा देंगे। अब मिला करके emulsion बना दिया। अब वो क्योंकि एक ऑयल के अंदर एक पानी के अंदर आपस में मिक्स तो होंगे नहीं वो, तो दो इनकॉम्पेटिबल इंग्रेडिएंट्स, ऐसे इंग्रेडिएंट जो अगर साथ में मिक्स कर दिए जाते तो वो क्या हो सकते थे, गड़बड़ कर सकते थे, रिएक्शन कर सकते थे। Now water in oil emulsions has a greater emollient effect when applied externally, है ना, इमोलिएंट एक तरह सूदिंग इफेक्ट आ गया अपना। Oil in water emulsion applied to skin readily washed off from the skin and cloth. जो ऑयल इन वाटर emulsion है, <coughs> सॉरी, नॉर्मली अगर ऑयल की ऑयली चीज होगी तो स्किन से छूटती नहीं, चिकना चिकना हो जाता है, या इस, आ, कपड़ों पर लग जाए तो छूटता नहीं है। लेकिन ऑयल इन वाटर emulsion जो बनाया है इसके अंदर पानी की मात्रा ज्यादा है, तो इसकी वजह से इजीली धुल जाती है और कपड़ों और क्लोथ से भी इजीली छूट जाती है। डिसएडवांटेज क्या है, ये सारे इसके क्या है, एडवांटेज हैं। डिसएडवांटेज क्या है, preparation needs to be shaken well before use, हर बारी हमें इसे अच्छे से हिलाना पड़ेगा। अब measuring device is needed for administration, हर बारी एक मेजरिंग डिवाइस चाहिए, एक कैप चाहिए या कोई चीज चाहिए जिसमें नाप करके हम दवा को लगाएँगे या पिएँगे। स्टोरेज कंडीशन में भी अफेक्ट स्टेबिलिटी, अगर स्टोरेज कंडीशन गड़बड़ हुई, थोड़ी सी कम ज्यादा हुई, तो उसकी स्टेबिलिटी पे फर्क पड़ सकता है। मैंने जैसे स्टार्टिंग बताया था, थर्मोडायनेमिकली अनस्टेबल होते हैं ये। बल्कि डिफिकल्ट टू ट्रांसपोर्ट, काफी बल्कि होते हैं, लिक्विड है तो बल्कि होंगे, जैसे सस्पेंशन होते हैं तो ट्रांसपोर्ट करने में इनको दिक्कत आती है, टूट फूट सकते हैं ये। Liable to microbial contamination which can lead to cracking, microbial contamination हो सकता है जिसकी वजह से क्या हो सकती है, क्रैकिंग हो सकती है। तो ये दो पॉइंट तो कॉमन है, सस्पेंशन में भी थे अपने, तो इस तरीके से वाले पॉइंट, ये दोनों पॉइंट वहां पे भी काम कर जाएँगे। तो एडवांटेज और डिसएडवांटेज क्लियर हो गए, चले आगे। ओके, अब टाइप्स ऑफ emulsion की बात करें तो देखो इमल्शंस को हम लोग कई तरीके से डिवाइड करते हैं और फिलहाल यहाँ पे समझेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ emulsion में। एक होता है सिंपल emulsion, यहाँ पे ड्रॉपलेट साइज 0.2 माइक्रोमीटर से 100 माइक्रोमीटर रहता है। इसके अंदर दो कैटेगरी आती है, ऑयल इन वाटर और वाटर इन ऑयल emulsion. एक होता है multiple emulsion, oil in water, water in oil. Oil को पहले वाटर में डालेंगे, फिर वाटर को ऑयल में डालेंगे। अल्टीमेटली जो मेरा सॉल्वेंट होगा वो क्या होगा, ऑयल होगा। इसमें Water in oil, oil in water, पानी का ड्रॉप बना के ऑयल के अंदर, फिर और उस ड्रॉप को डालेंगे पानी के अंदर, ठीक है। अब इसका डायग्राम दिखाऊंगा मैं। फिर है माइक्रो emulsion, सिर्फ साइज की वजह से हमने इसको क्या बोला है माइक्रो, इसका साइज बहुत छोटा होता है, वन से हंड्रेड नैनोमीटर का रहता है, ठीक है। इसके वही है ऑयल इन वाटर और वाटर इन ऑयल टाइप के दो होते हैं। तो ये एक जनरल क्लासिफिकेशन है जिसके मैं अगर तुमको डायग्राम दिखाने की कोशिश करूं तो देखो क्या है, ये जो है मेरे पास क्या है, ऑयल है, this is oil, and blue वाला क्या है, वाटर, ये हो गया ऑयल इन वाटर, ठीक है, this is water in oil. अब देखो यहां पर क्या है, ऑयल इन वाटर और फिर ये वापस से ऑयल, ठीक है ना। ये ड्रॉप वाले क्या है, ऑयल है, ये पानी के अंदर, फिर उस पानी को ऑयल के अंदर डाल रखा है, ठीक है। सॉरी ये इधर पर है, वही मैं कहूँ इधर गड़बड़ कैसे हो रखा है, ठीक है। ये देखो दिस इज ऑयल, ठीक है, दिस इज ऑयल, ये पानी, और फिर इस पूरे को पानी को वापस से ऑयल में डाल रखा है। This is water in oil, दिख रहा है, ये अंदर व्हाइट व्हाइट वाले गोले क्या है, वाटर इन ऑयल, और फिर ये वापस से वाटर के अंदर है। तो ये मल्टीपल emulsion इस तरह से रहते हैं। बात समझ में आ रही है, क्लियर है, ओके। अब अगर हम डिस्पर्स्ड फेज, यानी कि types of emulsion based on dispersed phase, केवल डिस्पर्स्ड फेज की बात करें, ये तो हमने हो गया ओवरऑल, ये हमारे पास क्या हो गया, ओवरऑल कंडीशन आ गई क्लासिफिकेशन में, सिंपल, मल्टीपल और माइक्रो, ठीक है ना। हर किसी के अंदर ऑयल, इसके अंदर, इसके अंदर ऑयल इन वाटर हो गया, इसके अंदर ऑयल इन वाटर हो गया। तो लेकिन अगर मैं कहूं कि केवल मेरे को डिस्पर्स्ड फेज के हिसाब से इसका क्लासिफिकेशन करना है, तो oil in water, water in oil और multiple emulsion, water in oil, oil in water, है ना, फेज के हिसाब से कौन सा किसके अंदर है। और अगर मेरे को साइज के हिसाब से करना पड़ेगा तो मैं कहूंगा मैक्रो emulsion, माइक्रो emulsion और नैनो emulsion. इसमें भी ये तीन कैटेगरी बन जाएगी, oil in water, water in oil, इसके अंदर ये कैटेगरी बन सकती है, ठीक है ना। तो ये हम लोग अगर, अ, डिस्पर्स फेज के हिसाब से करेंगे तो इस तरीके से, साइज के हिसाब से करेंगे तो साइज के हिसाब से हम इसको कर सकते हैं, अदरवाइज आप लोग सिंपल सा ये वाला क्लासिफिकेशन देके आएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसके साथ साथ में ये बात लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना। तो क्लासिफिकेशन इसका क्लियर कट माइंड में रहना चाहिए। Basically oil in water, water in oil होता है, साइज की वजह से हम लोग कई बार इसको माइक्रो या नैनो बोल देते हैं। बात क्लियर हो गई। अब फटाफट देखते हैं oil in water emulsion. Simple सा है टॉपिक, बहुत टफ नहीं है, ठीक है ना। कह रहा है the oil droplets are dispersed throughout the aqueous phase. इसमें क्या होगा, ऑयल के जो ड्रॉप्स हैं वो एक्वस फेज, पानी के अंदर थ्रू आउट फैले हुए रहेंगे। फैट्स और oils for oral administration either as medicament और as vehicles for oil soluble drugs are always formulated as oil in water emulsion. तो कह रहा है फैट है या ऑयल है फॉर ओरल एडमिनिस्ट्रेशन, कुछ ऐसे फैट या ऑयल हैं जिनको हम मुंह के थ्रू बॉडी के अंदर पहुंचाना चाहते हैं, या आइदर एज मेडिकामेंट, ठीक है, और as vehicle for oil soluble drugs, या फिर कुछ ऐसे ड्रग्स हैं जिसको हम ऑयल के अंदर डिसॉल्व करके बॉडी के अंदर ले जाना चाहते हैं, तो हम उसमें क्या करेंगे, उन ड्रग्स को पहले ऑयल में डिसॉल्व करेंगे, फिर उस, उस ऑयल को हम लोग कहाँ डालेंगे, पानी के अंदर डाल के सस्पेंशन बना देंगे, ठीक है। तो ऐसी, अ, ड्रग्स को हम लोग ऑयल इन वाटर emulsion में प्रिपेयर करते हैं। बात क्लियर हो गई है। दे आर नॉन ग्रीजी, ये नॉन ग्रीजी होते हैं बेटा, मार्क करेंगे, and are easily removable from the skin surface, क्योंकि इसके अंदर ज्यादा मात्रा में क्या है, पानी है, ऑयल कम मात्रा के अंदर है, ऑयल डिस्पर्स्ड फेज है और वाटर डिस्पर्जन मीडियम है, ठीक है। They are externally okay and they are used externally to provide cooling effect, और अगर हम इसको बाहरी तौर पे इस्तेमाल करेंगे तो ये कूलिंग इफेक्ट प्रोवाइड करवाते हैं, मार्क करेंगे इसे, and internally to mask the bitter taste, और अगर इंटरनली यूज करते हैं तो इसका सबसे ज्यादा इस्तेमाल होता है किसी कड़वी दवाई का कड़वाहट को छुपाने के लिए, ठीक है, या खासकर ऑयल, जो ऑयल का कड़वापन होता है उसको छुपाने के लिए हम लोग ऑयल इन वाटर टाइप का emulsion प्रिपेयर करते हैं। बात समझ में आगे, सिंपल हो गया वो ऑयल इन वाटर, हमको कॉन्सेप्ट एक क्लियर है, दिमाग में डेफिनेशन सेट हो गई है। क्यों बनाते हैं इसको, कूलिंग इफेक्ट के लिए अगर एक्सटर्नली यूज कर रहे हैं, और अगर बिटर टेस्ट छुपाना है अगर इंटरनली यूज कर रहे हैं, इसीलिए हम इसका मेन यूज कर रहे हैं। Water in oil emulsion, the water droplets are dispersed throughout the oil phase. यहां पर क्या रहेगा, जो वाटर है वो पूरे ऑयल फेज में फैला हुआ रहेगा, ठीक है, उनके बीच में नो डाउट इमल्सिफाइंग एजेंट तो रहेगा ही रहेगा। Water in oil emulsion will have an occlusive effect by hydrating the stratum corneum, ठीक है ना, ये एक ऑक्लूसिव इफेक्ट देता है, ठीक है, by hydrating the stratum corneum, एक तरह से कह सकते हैं कि उसके ऊपर एक तरह से परत से बना लेगा ये, ठीक है। Water in oil emulsion is also useful for cleansing the skin. Water in oil ये स्किन को धुलने के लिए भी इस्तेमाल होता है, ऑफ ऑयल सॉल्युबल डर्ट, जो ऑयल सॉल्युबल डर्ट होते हैं, ऑयल के अंदर ऐसे गंदगी जो घुल जाती है, इसीलिए इसको स्किन धुलने में भी काम में लेते हैं। ऑल दो यद्यपि it's greasy texture is not always cosmetically acceptable, no doubt ये बात सच है कि क्योंकि चिकने चिकने से होते हैं इसीलिए कॉस्मेटिक में इनका इस्तेमाल ज्यादा नहीं है, लेकिन हाँ स्किन के डर्ट धुलने में ये हेल्प करते हैं। दे आर ग्रीजी, चिकने होते हैं, नॉट वाटर वॉशेबल, और पानी से इजीली धुलते नहीं। कुछ दवाई होते हैं चिकनी से होते हैं, पानी से धुल धुलता नहीं है, फिर साबुन लगा के हटानी पड़ती है। And are use externally to prevent evaporation of moisture from the surface of skin. अब क्योंकि ये लग जाती है, परत बन जाती है, तो इसका मेन काम क्या है कि स्किन की मॉइस्चर को उड़ने ना दे, ठीक है ना। जैसे कि एग्जांपल क्या है, कोल्ड क्रीम, चिकनी चिकनी होती है, लग जाती है, तो हमारी स्किन का जो मॉइस्चर है वो बाहर नहीं जाता है, तो हमारा, अ, स्किन में ड्राइनेस नहीं आती है। Okay, oil soluble drugs are more quickly released from oil, uh, water in oil emulsion. Obviously बात है, जो ऑयल सॉल्युबल ड्रग्स होंगे, जो ऑयल के अंदर सॉल्युबल हैं, अगर उसको लेकर के हम वाटर इन ऑयल emulsion बनाएंगे तो वहां से वो क्विकली रिलीज हो जाएंगे। They are preferred for formulation mean for external use like cream. इनका ज्यादातर इस्तेमाल किस में करते हैं हम लोग, कि, किस चीज में प्रीफर करते हैं, क्रीम टाइप की चीजों में। उसमें क्या है, वाटर इन ऑयल, ऑयली होती है क्रीम थोड़ी सी, तो वहां पर हम इसका इस्तेमाल ज्यादा करते हैं।
Now multiple emulsion. In the case of multiple emulsions the dispersed phase contain smaller droplets of the continuous phase. Continuous phase के, ठीक है ना, यहाँ पे क्या बोल रहा है समझना, in the case of multiple emulsion the dispersed phase of, uh, dispersed phase contain, जो डिस्पर्स्ड फेज है, जैसे एक ये हो गया, इसको क्या बताता हूं मैं समझाने के लिए, फिर एक ये हो गया और फिर ये पूरा मेन, अरे नहीं गड़बड़ हो गया ये, ठीक है ना, ये तो मेन हो गया सॉल्वेंट। तो the dispersed phase contain small droplet of the continuous phase, ठीक है ना, जो डिस्पर्स्ड फेज है इसके अंदर स्मॉल ड्रॉपलेट्स होते हैं continuous, this is the continuous phase, this is dispersed phase, और इसके अंदर छोटे छोटे ड्रॉपलेट्स हैं कंटिन्यूअस फेज के। सिंपल से डेफिनेशन आ गई। Micro emulsions, these are systems consist of water, oil and surfactant. Obvious सी बात है, emulsion है तो वाटर, ऑयल और सर्फेक्टेंट होगा। सर्फेक्टेंट क्या है? Emulsifying agent, which constitute a single optically isotropic. बेटा ऑप्टिकली आइसोट्रॉपिक, अगर तुमको एक चीज पता हो, जब लाइट हम किसी चीज से पास कराते हैं तो उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू अलग-अलग आती है। कुछ ऐसे सब्सटेंस हैं, ठीक है, अगर हम लाइट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स समझते हो, फिजिक्स का टर्म है, तो फिलहाल ये एक फिजिक्स का टर्म है कि जब लाइट को पास कराएंगे चारों तरफ से, या फिर यूं समझ लें लाइट के लिए ये ऐसा मान लो कोई सोल्यूशन है, चाहे यहां से पास कराएं, यहां से पास कराएं, यहां से पास कराएं, लाइट के लिए एक समान बिहेव करेगा, फिलहाल ऐसा समझ लें। एंड थर्मोडायनेमिकली स्टेबल, ये थर्मोडायनेमिकली स्टेबल भी होता है लिक्विड सॉल्यूशन। देयर आर, ये दोनों टर्म याद रखेंगे, माइक्रो emulsion ऑप्टिकली आइसोट्रॉपिक भी है और थर्मोडायनेमिकल स्टेबल भी है। ऊपर जो नॉर्मल emulsion होते हैं वो थर्मोडायनेमिक, थर्मोडायनेमिकली अनस्टेबल होते हैं। Okay, there are two types of micro emulsions, one is oil in water and the second is water in oil. ठीक है, दो टाइप के होते होते हैं। द पार्टिकल साइज, तो इसके बारे में दो बातें, ये थर्मोडायनेमिकली स्टेबल है और ऑप्टिकली आइसोट्रॉपिक है। The particle size of micro emulsion ranges from 10 से 300 नैनोमीटर पार्टिकल साइज, ठीक है ना, 10 से 300 नैनोमीटर के बीच का रेंज रहती है ये। Because of this small particle size micro emulsions appear as a clear और ट्रांसल्यूसेंट सॉल्यूशन। इतना छोटा साइज है इसलिए कई बार ये क्लियर मालूम पड़ते हैं एकदम से, या ट्रांसल्यूसेंट बहुत हल्का सा मटमैलापन सा मालूम पड़ेगा, धुंधला टाइप का, अदरवाइज क्लियर कट सॉल्यूशन दिखाई पड़ते हैं। ठीक है, अब ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होता है कि बताओ भाई क्या डिफरेंस है ऑयल इन वाटर या वाटर इन ऑयल वाले में। तो सिंपल सी बात है, ये डिफरेंस वही जो ऊपर पॉइंट पड़े हैं, व्हाट ऑयल इन वाटर है ना, oil in water, water in oil. तो water is the dispersion medium, obvious बात है वाटर डिस्पर्सन मीडियम है, ऑयल डिस्पर्स्ड फेज हो गया। Water soluble drugs are more quickly release, जो वाटर को ज्यादा मात्रा में है तो इसके अंदर ड्रग का निकलना, जो इसके अंदर घुले हुए हैं वो इजीली रिलीज भी हो जाएंगे।
ठीक है, they are preferred for formulation meant for internal use. अगर ऐसे emulsion जो बॉडी के अंदर डालने हैं उस केस में इनको प्रेफरेंस देते हैं, as bitter taste of oil can be masked, क्योंकि ऑयल का जो कड़वापन है वो छुप जाता है। दे आर नॉन ग्रीसी, ये कैसे होते हैं? दे आर नॉन ग्रीसी, इनमें चिकनापन नहीं लगेगा। And easily removable from skin surface, देखा था हमने ऊपर पढ़ा था कि ये स्किन सरफेस से इजीली निकल जाते हैं। They are use externally to provide cooling effect, example vanishing cream. ठीक है, अगर हम इसको ऊपर लगाते हैं, कोई पानी होता है तो तुरंत उड़ जाता है, तो कूलिंग इफेक्ट आता है। ठीक है, vanishing cream. Oil in water emulsions give a positive conductivity test. अब ये कंडक्टिविटी टेस्ट क्या है <coughs> अभी हम लास्ट में देखेंगे। जब emulsion बना लिया हम लोगों ने तो कैसे पता करें भाई कि ये ऑयल इन वाटर टाइप का है या वाटर इन ऑयल टाइप का है, कैसे पता करोगे? हम क्या करते हैं, ऐसे दो लाइट डालते हैं, ठीक है, उसमें बैटरी लगी होती है, ऐसे लगा देते हैं तार, ऊपर बल्ब लगा देते हैं, तो क्योंकि इसके अंदर पानी की मात्रा ज्यादा है तो क्या करेगा, ये कंडक्ट कर लेगा, तो conductivity test. As water is the external phase, external phase है ज्यादा मात्रा में, which is a good conductor of electricity. ठीक है, तुम लोग ऐसा भी कर सकते हो, अगर ऑयल एंड वाटर के बारे में लिखने में आए तो एक दो तीन चार पांच छह, ये छह पॉइंट उसके बारे में लिख के आ सकते हो, तीन नंबर तुम्हें ऐसे मिल जाएंगे। ठीक है ना, दिमाग से काम लेना है, मैंने कहा ना ऊपर इतना सारा पढ़ा, या ये छह पॉइंट ये लिख दो। अब वाटर इन ऑयल के बारे में बात आ जाए तो ये चार पांच पॉइंट लिख दो। क्या पॉइंट है? Oil is the dispersion medium and water is the dispersed phase. Oil soluble drugs are more quickly release, क्योंकि इसके अंदर ऑयल की मात्रा ज्यादा है तो जो ऑयल सॉल्युबल ड्रग्स हैं वो इजीली रिलीज हो जाते हैं from water in oil emulsion. They are preferred for formulation mean for external use. इनका इस्तेमाल जनरली जब एक्सटर्नल यूज के लिए किया जाता है। दे आर ग्रीसी, ये चिकने से होते हैं थोड़े से, एंड नॉट वाटर वॉशेबल, पानी से आराम से धुलेंगे नहीं। They are used externally to prevent evaporation of moisture from surface of skin, example cold cream. ठीक है ना, इनका इस्तेमाल जनरली हम कहाँ करते हैं, एक्सटर्नली ऊपर करते हैं, जहां पर ये क्या कर रहे हैं, रोकते हैं एवेपोरेशन। ठीक है ना, पानी के उड़ने को रोकते हैं, जैसे कि कोल्ड क्रीम, कोल्ड क्रीम हाथों में लगा लेते हैं तो हाथ के अंदर का जो मॉइस्चर है वो ड्राई नहीं होता, मतलब उड़ेगा नहीं, एवेपोरेट नहीं होगा। Water in oil emulsions not give a positive conductivity test, क्योंकि इसके अंदर ऑयल ज्यादा होता है तो कंडक्ट नहीं कर पाता है। As oil is the external phase which is a poor conductor of electricity, oil यहां पर एक्सटर्नल फेज है, इसकी वजह से कंडक्ट नहीं कर पाता है। दिस इज इंपॉर्टेंट, ठीक है ना, जो ऊपर पड़ा वो लिखो, या इनके बारे में आ जाए तो ये चार चार पांच पांच पॉइंट लिख दो, ओके है, आंसर हमारा परफेक्ट हो जाएगा। क्लियर है, चले आगे। अब देखो क्या कह रहा है ये, फार्मास्यूटिकल एप्लीकेशन ऑफ emulsion. आखिरकार हमारे फार्मेसी में emulsion का क्या रोल है, तो देखो क्या कह रहा है, they can mask the bitter taste, ठीक है, एंड ऑर्डर, उनकी जो गंदी खुशबू होती है वो भी छुपा लेता है, जैसे कि कैस्टर ऑयल है, कॉड लिवर ऑयल है, ठीक है, ये जो हम लोग खाते हैं, कैस्टर ऑयल या कॉड लिवर ऑयल है जो, उनकी बदबू छुप जाती है सस्पेंशन में और emulsion में, sorry. They can be use to prolong the release of drug thereby providing sustain release action. एक ड्रग के एक्शन को काफी लंबा कर सकते हैं क्योंकि उसके अंदर दवा आराम आराम से निकलती है, तो सस्टेन रिलीज ऑफ ड्रग कर सकते हैं। Essential nutrients like carbohydrate, fats, vitamin can all be emulsified. जो इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स हैं इन सबको हम लोग इमल्सिफाई कर सकते हैं and can be administered to the bedridden patients as sterile intravenous emulsion, ठीक है ना। और हम इसको जो बेड रिडन पेशेंट होते हैं उनको हम लोग स्टेराइल इंट्रावेनस emulsion, उसको हम लोग जो पेशेंट लेटे हुए हैं बेड पे उनको हम इजीली आईवी के तौर पे बॉडी में पहुँचा सकते हैं। Emulsion, सॉरी बेड रिडन मतलब, अ, स्टेराइल इंट्रा, ठीक है, इंट्रावेनस emulsion हो गया। Emulsions provide protection to drug which are susceptible to oxidation और हाइड्रोलिसिस। अब जो पानी से ऑक्सीडेशन से खराब हो सकते हैं ऑक्सीजन से, या जो हाइड्रोलिसिस से जल्दी खराब हो सकते हैं, तो ये उनको क्या करता है, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाता है उन ऐसे ड्रग्स को। Intravenous emulsion of contrast media have been developed to assist in diagnosis. Contrast media मतलब हम ऐसा emulsion जो बॉडी में डाल दें उसके बाद क्या है कि वो थोड़ा सा क्या कलर प्रोवाइड करवाता है बॉडी के अंदर, तो चीजों को डायग्नोस करना थोड़ा सा आसान हो जाता है। Emulsions are used widely to formulate externally used product like lotions, cream, liniments etcetera. तो इसका बहुत सारा यूज होता है, लोशन बनाने के लिए है, क्रीम बनाने के लिए है, लिनिमेंट्स बनाने के लिए है। तो ये सब इसका फार्मास्यूटिकल एप्लीकेशन है। क्वेश्चन आता है या क्वेश्चन बन, अ, नॉर्मल लिख रहे हो emulsion के ऊपर, तो फार्मास्यूटिकल एप्लीकेशन एक अच्छा इसका आंसर बनता है या पॉइंट बनता है जिसको कि आप इसमें मेंशन कर सकते हो। नेक्स्ट है इमल्सिफाइंग एजेंट, अगेन एक इंपॉर्टेंट टॉपिक, इसके बारे में तो पता ही होना चाहिए। The emulsifying agent is a surface active substance. Obviously बात है, ऐसा सब्सटेंस है जो सरफेस पे काम करता है, ठीक है। तभी तो दो जो वो है ऑयल और लिक्विड, अ, ऑयल और पानी आपस में मिल पाते हैं। To make an emulsion, emulsion बनाने में हेल्प करता है, which is both fat and water soluble. ये क्या है, दोनों फैट और वाटर सॉल्युबल होता है, दोनों में घुल जाएगा, तभी तो दोनों को मिक्स कर लेता है। They help the dispersed phase to uniformly dispersed in the continuous phase. ये हेल्प करता है डिस्पर्स्ड फेज की। डिस्पर्स्ड फेज क्या है, फटाफट बताओ, भूल गए? आता है, गुड। भूल गए तो देख लो डिस्पर्स्ड फेज क्या है। भाई एक्टिव रहा करो, कॉपी पेन लेके बैठो, लिखते चलो डिस्पर्स्ड फेज, कंटिन्यू फेज, ये सब। जैसे डिस्पर्स्ड फेज हो गया, इंटरनल फेज हो गया, दोनों का मतलब एक ही है, ठीक है ना। डिस्पर्जन मीडियम, एक्सटर्नल मीडियम, दोनों का मतलब एक, एक ही है। कंटिन्यूअस फेज, उसका मतलब भी क्या हो गया, डिस्पर्जन मीडियम हो गया। ये कॉपी पेन लेकर बैठो बेटा, और साथ साथ में टर्म्स थोड़े साथ में लेके चलो, फटाफट चीजें होंगी अब, ठीक है ना, तब जाके चीजें फटाफट क्या होंगी, याद होती हैं। Now it help the disperse phase to uniformly dispersed in the continuous phase. ये हेल्प करता है डिस्पर्स फेज का, फेज को यूनिफॉर्मली डिस्पर्स हो जाएँ किसके अंदर, कंटिन्यूअस फेज के अंदर, है ना। या दूसरी डेफिनेशन देखें, एनिमल Defying agent, stability of emulsion, ठीक है, नेचुरल सिंथेटिक, यहाँ पे कुछ गड़बड़ हो गया, ठीक है, यहाँ पे तो काटते हैं। अरे ये इमल्सिफाइंग एजेंट है, सॉरी यहाँ पर ये कोई गड़बड़ हो गया, this is the emulsifying agent. क्या है? Emulsifying agent is any material that enhances, emulsifying agent है, ठीक है, टाइपिंग मिस्टेक है। कोई भी मटेरियल जो इनहेंस करता है, बढ़ाता है, इनहेंस मतलब बढ़ाना, द स्टेबिलिटी ऑफ emulsion, जो emulsion की स्टेबिलिटी को बढ़ा दे, that is prevention of coalescence and reducing creaming. Coalescence ना होने दे और कोलेसेंस होकर के बाद में क्रीम ना बनने दे, ठीक है। अब ये क्लासिफिकेशन याद कर लेंगे, natural, semi synthetic, synthetic. Vegetable source agar tragacanth, animal source wool fat, gelatin. Semi synthetic में methyl cellulose, sodium C, sodium CMC. Synthetic में कौन कौन आ गया? एनायनिक, कैटायनिक, नॉन आयनिक और इनऑर्गेनिक। क्लियर है? उनके एग्जाम्पल तुम्हें याद करने हैं। अब इसके अलावा एक और तरीके से देखते हैं इसको हम लोग, इसको हम लोग एक और तरीके से देखते हैं। और वो तरीका क्या है? एग्जाम्पल्स ऑफ इमल्सिफाइंग एजेंट, जैसे कि कार्बोहाइड्रेट मटेरियल, कौन सा मटेरियल है? Carbohydrate material. Then protein substance, gelatin, egg yolk, casein, acacia, tragacanth, carbohydrate हो गया। हाई मॉलिक्यूलर वेट में कौन आ गया? स्टेराइल अल्कोहल, सेटाइल अल्कोहल, ठीक है। अच्छा देखो ये भी है carbohydrate material oil in water type में इस्तेमाल करेंगे, प्रोटीन वाले ऑयल इन वाटर टाइप में इस्तेमाल करेंगे, हाई मॉलिक्यूलर वेट वाले को वाटर इन ऑयल टाइप में इस्तेमाल करेंगे। वेटिंग एजेंट जो गीला करने के लिए हेल्प होता है, ऑयल इन वाटर और वाटर इन ऑयल दोनों में इस्तेमाल हो सकता है। जैसे कि एनायनिक की बात करें, इसमें सोप और सल्फेट्स हैं, कैटायनिक में क्वाटरनरी अमोनियम कंपाउंड है, नॉन एनायनिक में लैनोलिन अल्कोहल और सॉर्बिटन फैटी एसिड ईस्टर्स हैं। फाइनली डिवाइडेड सॉलिड्स, एकदम पिसे हुए जो चूरे टाइप के एकदम महीन powder, bentonite, magnesium hydroxide, aluminium hydroxide, oil in water type emulsion में हम लोग इसका इस्तेमाल करेंगे, ठीक है ना। तो carbohydrate, protein, high molecular weight इस तरह से पढ़ लो, या क्लासिफिकेशन आ जाए तो ये देख के आ जाओ, क्लियर है। वैसे ये देख के आओ ज्यादा बेटर है। ओके, तो इमल्सिफाइंग एजेंट बेटा अगेन एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आराम से तीन नंबर का क्वेश्चन बनता है इसके ऊपर और क्लासिफिकेशन इसकी पूछी जा सकती है। Now properties of ideal emulsifying agent. अब आइडियल क्या है? कोई चीज जब हम दवाई में डाल रहे हैं तो इरिटेंट नहीं होनी चाहिए, टॉक्सिक नहीं होनी चाहिए, काम अच्छे से करना चाहिए वगैरह वगैरह लिख सकते हो मन से बना के, थोड़े समझदार, आ, समझदारी से काम लोगे। समझदार तो तुम लोग हो, तो हमेशा कहता हूँ दिमाग तुम लोगों के पास है, बल्कि सबके पास होता है, बट कई बार कुछ कंडीशंस होते हैं बच्चे पढ़ नहीं पाते हैं जिसकी वजह से नंबर कम आते हैं, ठीक है ना। बात क्लियर है? आ जाओ। तो समझदारी से काम लेंगे और चीजों को समझ लेंगे अच्छे से, और कोई भी पॉइंट जो हमको लगता है कि हाँ इधर का पॉइंट इधर लिख सकते हैं उसको हम बाकायदा बिल्कुल लिख सकते हैं। फिर जैसे कि should reduce the interfacial tension, देखो शुरुआत से पढ़ते आ रहे हैं इसका, ये आइडियल प्रॉपर्टी में क्या है, इसको इंटरफेशियल टेंशन को रिड्यूस करना करने की क्षमता होनी चाहिए टू इमिसिबल लिक्विड्स के बीच में, ठीक है। फिजिकली एंड केमिकली स्टेबल होना चाहिए, इनर्ट, इनर्ट मतलब किसी टाइप का कोई रिएक्शन ना करे, and compatible with the other ingredients, जो दूसरे इंग्रेडिएंट्स फ्लेवरिंग एजेंट वगैरह मिलाए जा रहे हैं, कलरिंग एजेंट, उनके साथ कॉम्पिटेबल होना चाहिए। Of the formulation, completely non irritant, किसी टाइप का इरिटेशन प्रोड्यूस ना करे, नॉन टॉक्सिक होना चाहिए। इन द कंसंट्रेशन यूज, जिस मात्रा में ये इस्तेमाल हो रहा है, मान लो 0.5 ग्राम, 0.05 ग्राम, जिस मात्रा में भी इस्तेमाल हो रहा है उतनी मात्रा में ये किसी भी टाइप का टॉक्सिसिटी क्रिएट नहीं करना चाहिए। ऑर्गेनोलेप्टिकली इनर्ट, किसी टाइप का स्वाद नहीं होना चाहिए। Should not impart any colour, odour, taste, है ना, ऑर्गेनोलेप्टिक एजेंट वाली प्रॉपर्टीज के अंदर कोई नहीं होना चाहिए। Should form a coherent film, coherent मतलब एक समान फिल्म चारों तरफ बनानी है इसको, around the globules of the dispersed phase, तो डिस्पर्स्ड फेज के पार्टिकल्स हैं उनके चारों तरफ एक समान फिल्म बनानी है। And should prevent the coalescence, और चिपकने से रोकना है डिस्पर्स्ड फेज के ग्लोब्यूल्स को, ठीक है, coalescence of the droplet of the dispersed phase. Should produce and maintain the required viscosity of the preparation, और साथ साथ में जो विस्कोसिटी चाहिए वो विस्कोसिटी मेंटेन करे, ठीक है। अगेन ये ideal property of emulsifying agent, ठीक है, इंपॉर्टेंट हो जाता है। मेथड ऑफ प्रिपरेशन, हम लोग इमल्सन्स को कैसे कैसे बना सकते हैं, तो इसके तीन मेथड हैं, ठीक है, कौन कौन से हैं। एक ट्राइटुरेशन है, ट्राइटुरेशन के अंदर दो आते हैं, ड्राई गम मेथड और वेट गम मेथड, तो यानी कि हम कहेंगे एक, दो और तीन, बोतल मेथड। ट्राइटुरेशन क्या होता है, जो स्पेशल मोर्टार हम पीसते हैं ना इस तरीके से, उसी को ट्राइटुरेशन कहते हैं, ठीक है। आगे आते हैं, तो ड्राई गम मेथड की बात करें तो क्या है यहाँ पर, in this method the oil is first triturated, जो तेल होता है, ठीक है, उसको हम लोग क्या करेंगे, ऐसे जो हमारा मोर्टार है, मोर्टार और पेशल वाला जो देखा ना बर्तन, ठीक है, इस तरीके से ये रहता है, ठीक है। इसको ऑयल को ट्राइटुरेट करेंगे विद गम, गम और ऑयल को लेकर के पिसाई चालू, with little amount of water, और थोड़ा सा पानी डाल देंगे, to form a primary emulsion. अब जो चीज बनके तैयार हो जाती है उसको हम कहते हैं primary emulsion. The trituration is continued till a characteristic clicking sound. कई बार तुमने देखा है कोई चीज फेंटते हैं, फेंटते फेंटते क्लिक क्लिक की आवाज सी आने लगती है, चट चट सी, that is called clicking sound. हम तब तक उसको फेंटते रहेंगे एक तरह से जब तक कि उसके अंदर क्लिकिंग साउंड ना आने लगे, ठीक है। And a thick white cream is formed, और एक गाढ़ी गाढ़ी मोटी सी क्रीम ना बन जाए। जैसे कई बार तुम लोगों ने, जिन लोगों ने केक बनाई होगी वो देखा होगा बहुत गाढ़ा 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 सा हो जाता है, फिर चट चट सी आवाज आती है, चट चट सी, है ना, तो एक क्रीम से बन जाती है। Once the primary emulsion is formed, अब जब ये emulsion तैयार हो गया है, the remaining quantity of water, जो बचा हुआ पानी है जो हमने लेकर रखा था, is slowly added to form a final emulsion. उसको हम धीरे धीरे ऐड कर देंगे और अपना फाइनल emulsion बना देंगे।
ऑयल में ऐड करेंगे, गम मिक्स करेंगे, फिर पानी डालेंगे और प्राइमरी emulsion तैयार हो जाता है। अब प्राइमरी emulsion के आगे की कहानी धीरे धीरे पानी डाल के पूरा तैयार करते हैं। तो प्राइमरी emulsion तक मेन रहता है, तो उसको हमने बताया ऑयल गम मिक्स करेंगे, फिर थोड़ा पानी डालेंगे, फिर जो चीज बनकर तैयार होती है वो हमारी प्राइमरी emulsion. तो इसका जो फॉर्मूला है वो क्या है, this method consist of formula four ratio two ratio one, चार part volume of oil, two part of water, one part of gum. Volume है ना, अगर हम चार एम एल ऑयल ले रहे हैं तो दो एम एल पानी लेंगे और एक एम एल गम लेंगे। क्लियर है। दूसरा है, ये क्या हो गया, ड्राई गम मेथड हो गया। दूसरा है इंग्लिश और वेट गम मेथड। इसमें क्या है, this is not a popular because the result of these methods are not good. ये ज्यादा पॉपुलर नहीं क्योंकि इसके रिजल्ट अच्छे नहीं होते हैं। एज द नेम इंप्लाइज, नाम ही बता रहा है, in this method first gum है ना, wet gum method and waters are triturated. इस बार ऑयल ना लेकर के गम और पानी को लेके हम लोग पीसना शुरू करेंगे, पीसना तो मिलाना शुरू करेंगे टुगेदर टू फॉर्म ए म्यूसिलेज। एक चिकना चिकना सा पदार्थ बन जाएगा, पानी डालने की वजह से म्यूसिलेज बन जाएगा। तो required quantity of oil is then added gradually in small proportion, ठीक है। और फिर जो ऑयल की क्वांटिटी है थोड़ी थोड़ी मात्रा में डालते जाएँगे, मिलाते जाएँगे। Thorough trituration to form a primary emulsion, और फिर हमारा क्या बनके तैयार हो जाएगा, प्राइमरी emulsion बनके तैयार हो जाएगा। Once the primary emulsion has been formed, remaining quantity of water is added to make the final emulsion. फिर जो बचा हुआ पानी है उसको लेकर के हम डाल देंगे और अपना emulsion तैयार कर देंगे। इसका भी सेम फॉर्मूला होता है, यही वाला, ठीक है। इस सेकंड वाले के लिए भी यही वाला फॉर्मूला वैलिड है। क्लियर है। आगे आते हैं बोतल मेथड। कुछ नहीं है इसके अंदर, इस बार हम पानी चीजों को बोतल के अंदर डाल के मिलाएँगे बस। इस बार स्पेशल मोटर का इस्तेमाल नहीं करेंगे, बोतल लेके इस तरह हिलाएँगे, ठीक है। This method is employed for preparing emulsion containing volatile. बोतल की जरूरत क्यों पड़ी, कुछ हम लोग ऐसी चीज मिला रहे हैं जो वोलेटाइल है, उड़ जाएगा। अगर, अ, मोटर प्रेशर में करेंगे तो वो वोलेटाइल चीज क्या होगी, उड़ जाएगी। उड़ जाएगी तो फिर हमारा emulsion सही से नहीं बनेगा। तो कंटेनिंग, अ, कह रहा है employed for preparing emulsions containing volatile, जो वोलेटाइल सब्सटेंस है उनके लिए, and other non viscous oils, और कुछ जो नॉन विस्कस ऑयल्स हैं उनके केस में हम लोग बोतल मेथड का इस्तेमाल करते हैं। Both dry gum and wet gum method can be employed for the preparation, उनको भी हम यूज कर सकते हैं। As volatile oil have a low viscosity as compare to fixed oil, कह रहा है जो वोलेटाइल ऑयल की विस्कोसिटी कम होती है फिक्स्ड ऑयल के कंपैरिजन में, they require comparatively large quantity of gum for emulsification. इसकी वजह से इनके अंदर थोड़ी गम की मात्रा ज्यादा चाहिए होती है। इन दिस मेथड ऑयल और water is first shaken. Oil और पानी को क्या करेंगे हम लोग, पहले मिलाएँगे thoroughly and vigorously with the calculated amount of gum. Oil को या पानी को ले लेंगे और जितना अमाउंट गम का है उसको लेकर के अच्छे से हिलाएँगे, शेक करेंगे बोतल के अंदर। Once this has emulsified completely, और जब ये शेक करने पे पूरा इमल्सिफाई हो जाएगा, the second liquid either oil और वाटर। अब दूसरा लिक्विड मान लो अगर ऑयल लिया है तो दूसरा लिक्विड वाटर है, अगर पहले ऑयल ले लिया तो दूसरा लिक्विड ऑयल हो जाएगा। Is then added all at once, जो बचा हुआ दूसरा लिक्विड है पूरा एक साथ डाल देंगे। And the bottle is again shaken vigorously, और फिर वापस से बोतल को हम लोग शेक करेंगे।
To form the primary emulsion. और अब जो बन जाएगा वो क्या होगा, प्राइमरी emulsion होगा। More of water is added in small proportion, small portion, ठीक है। More of water is added in, uh, small portion with constant agitation. थोड़ा थोड़ा पानी डालते रहेंगे और ज्यादा पानी, और लगातार हिलाते रहेंगे, है ना। कांस्टेंट एजिटेशन मतलब लगातार हिलाते रहेंगे। After each addition of to produce the final volume. थोड़ा पानी डाला हिलाया, थोड़ा पानी डाला हिलाया, कब तक डालते रहेंगे, जब तक कि फाइनल वॉल्यूम मेरा तैयार नहीं हो जाता है। तो ऑयल प्लस गम मिक्स करेंगे बोतल के अंदर, थोड़ा पानी डालेंगे, प्राइमरी emulsion तैयार हो जाएगा। फिर आगे की प्रोसेस हम चलाते रहेंगे। क्लियर है? नाउ तीन तरीके हमने डिस्कस कर लिए, method of preparation of emulsion. अब अगर हम स्टेबिलिटी की बात करें इमल्शंस की, तो वो यहाँ पे हमें थोड़ा सा डिस्कस करनी है क्योंकि वो इंपॉर्टेंट है। An emulsion is said to be stable if it remains as such after its preparation. कोई भी emulsion स्टेबल कहलाएगा अगर वो एज इट इज बना रहता है प्रिपेयर होने के बाद, ठीक है ना, यानी कि उसके जो कंपोनेंट है डिस्पर्स्ड फेस और डिस्पर्जन मीडियम वो अलग-अलग नहीं होंगे अगर, तो वो स्टेबल कहलाएगा। बट देखो होता क्या है, ठीक है, after preparation that is the dispersed globules are uniformly distributed throughout the dispersion medium during its storage. यानी कि वही वाली बात आ गई जो मैंने कहा कि जो डिस्पर्स्ड ग्लोब्यूल है वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट रहे, ठीक है, throughout the dispersion medium, जो डिस्पर्सन मीडियम है उसमें यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट बने रहे जब हम उसको स्टोर करें। तो emulsion should be chemically stable, उसको केमिकली स्टेबल है, and there should not be any bacterial growth during its shelf life, और किसी भी प्रकार की उसके अंदर बैक्टीरियल ग्रोथ नहीं होनी चाहिए। अब इमल्शंस इनस्टेबिलिटी में आइदर रिवर्सिबल और reversible and manifest in the following ways. अब हम जो उसकी इनस्टेबिलिटी है, यानी कि वो स्टेबल, जो स्टेबिलिटी उसकी खराब होती है, वो रिवर्सिबल भी हो सकती है कि हिला दें तो वापस हमारा emulsion बन जाए, या ऐसा भी हो सकता है कि इरिवर्सिबल है, एक बार खराब हुआ तो दोबारा से वो रेडी, अ, बनेगा नहीं। And manifest in the following, और इन तरीकों से अपनी इनस्टेबिलिटी को दर्शाता है। देखो पहला क्या है, कोलेसेंस, ठीक है ना। देखो गुड emulsion उसी में बना हुआ है, कोलेसेंस हो गया, कोलेसेंस मतलब बड़े बड़े ड्रॉप, अ, छोटे छोटे ड्रॉप मिलके बड़े ड्रॉप में बदल गया। दूसरा क्या है, फ्लॉकुलेशन, फ्लॉक बन गए, झुंड बन गए। तीसरा क्या है, क्रीमिंग, सारे के सारे पार्ट ऊपर आ गए और क्रीम टाइप का फॉर्म कर लिया। तीसरा क्या है, ब्रेकिंग, पूरी लेयर कंप्लीट अलग हो गई, एक फेज अलग हो गया, दूसरा फेज अलग हो गया। क्लियर है, ठीक है। तो यहाँ पे क्रैकिंग या इरिवर्सिबल इनस्टेबिलिटी, फ्लॉकुलेशन, क्रीमिंग, ठीक है, क्रीमिंग आ गया, क्रैकिंग, इरिवर्सिबल इंस्टेबिलिटी होगी और फेज इन्वर्जन, ठीक है। इसको हम जब समझेंगे फेज इन्वर्जन क्या होता है, तो इस तरीके से क्या है, चार तरीके से क्या है ये अपनी इनस्टेबिलिटी को दर्शा सकता है। क्लियर है, देखते हैं हम लोग आगे। अब अब Cracking. Cracking means the separation of two layers of dispersed and continuous phase due to the coalescence of dispersed phase globule which is difficult to redisperse by shaking. ठीक है ना, ये वाला आ गया कोलेसेंस। क्रैकिंग का यहाँ पे हम लोग क्या होगा, कोलेसेंस की वजह से होता है। ये किसकी वजह से होता है, कोलेसेंस की वजह से, ठीक है ना। कोलेसेंस की वजह से क्या हो रही है, क्रैकिंग। एक तरह से दोनों फेस हमको अलग-अलग से नजर आएँगे। क्रैकिंग मींस सेपरेशन, अलग हो जाना टू लेयर्स का, डिस्पर्स फेज और डिस्पर्सन मीडियम का अलग-अलग हो जाना, ठीक है। Two layers of disperse and continuous phase due to coalescence. Cracking का रीजन कोलेसेंस याद रखेंगे। Of disperse phase globule which are difficult to redisperse by shaking. और ये बड़ा मुश्किल है कि वापस से हिलाएँ और ये वापस से प्रॉपर हो जाए, यानी कि क्रैकिंग एक तरह से क्या है, इरिवर्सिबल आ गई। क्या है ये, इरिवर्सिबल हो गई, डिफिकल्ट टू रीडिस्पर्स, ठीक है। क्रैकिंग में occur due to the following reason, कई सारे कारणों से हो सकता है। By adding of emulsifying agent of opposite type, एक अपोजिट टाइप का इमल्सिफाइंग एजेंट डाल दिया हम लोगों ने। बाय डिकम्पोजिशन और प्रेसिपिटेशन ऑफ इमल्सिफाइंग एजेंट, यानी कि इमल्सिफाइंग एजेंट हमारा खराब हो गया। Addition of common solvent, common solvent जो है वो हमने ऐड कर दिया है। कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म उसके अंदर ग्रो कर गया है, चेंज इन टेम्परेचर हो गया है या क्रीमिंग हो गई है उसके अंदर। फ्लॉकुलेशन मतलब झुंड बनना, छोटे छोटे पार्टिकल आपस में पास में आएँगे, फ्लॉक्स बनाएँगे, फ्लॉक मतलब झुंड, फ्लॉक मतलब झुंड। If in flocculated state the secondary interaction, यानी कि वंडरवाल फोर्सेस, थोड़ी सी केमिस्ट्री की बात, तो यहाँ पर वंडरवाल फोर्सेस काम करते हैं जिसकी वजह से ये पास पास आ जाते हैं, वंडरवाल फोर्स की वजह से खींच के पास में आ गए हैं। तो सेकेंडरी इंटरेक्शन यानी कि van der Waals forces maintain the droplet at defined distance of separation, ये खींच खींच के पास में ले आएगा और एक खास दूरी पर आके रख लेगा। Application of shearing stress to the formulation shaking will redisperse this droplet to form a homogeneous formulation, यानी कि यहाँ पर क्या है, हिला देंगे तो वापस से डिस्पर्स हो जाएँगे, ठीक है। तो यानी कि ये रीडिस्पर्सिबल है, ये क्या है, रीडिस्पर्सिबल, क्लियर है। कह रहा है although flocculation may stabilize the formulation there is also possibility that close location of droplets, ठीक है ना। फ्लॉकुलेशन कह रहा है नो डाउट स्टेबलाइज करता है, लेकिन कई बार कह रहा है there is close possibility that the close location of droplets will enable droplets coalescence. अगर बहुत ज्यादा पास आ जाएँगे तो कोलेसेंस हो सकता है to occur if the mechanical property of the interfacial film are compromise. बहुत ज्यादा पास हो जाए और जो उसके ऊपर सरफेस, आ, इमल्सिफाइंग एजेंट की जो फिल्म है वो कॉम्प्रोमाइज हो जाए, वो खराब हो जाए, तो ये आकर क्या हो सकता है, चिपक सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल हम इसको यहाँ तक इस लाइन को चाहते हैं यहाँ छोड़ देंगे, ये दो लाइन याद रखेंगे कि यहाँ पर क्या बन रहा है, फ्लॉकुलेशन बन रहे हैं वंडरवाल फोर्स की वजह से, पास पास में आ जाते हैं बट हिला देंगे तो वापस से फैल जाते हैं।
क्रीमिंग, ठीक है। अब क्रीमिंग का कॉन्सेप्ट समझो जरा, यहाँ पर थोड़ी सी फिजिक्स लगने वाली है। When gravitational force is applied, क्या जब ग्रेविटेशनल फोर्स लगती है in dispersed droplet it moves upward और डाउनवर्ड। अब तुम लोग कहोगे सर ग्रेविटेशनल फोर्स तो नीचे खींचती है जमीन की तरफ, ठीक है। अब जरा मेरे को एक चीज ये बताओ, तुम जब आ, कोई बबल होता है फूंक मारते हो तो ऊपर जाता है, नीचे तो नहीं आता है, उसके ऊपर तो ग्रेविटी लग रही है। बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो उसका खेल समझो। तो वही कह रहा है कि जब ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है तो ड्रॉपलेट्स हैं या तो मूव करेंगे नीचे, भारी हो जाएँगे, और अगर वो हल्के हैं, ठीक है, अब किससे हल्के हैं कैसे हल्के हैं वहाँ दिमाग मत लगाओ, सिर्फ इतना कॉन्सेप्ट समझो। जिस तरह से बबल होता है वो क्या होता है, पानी के अंदर जो बबल होता है वो भी तो ऊपर आ जाता है, पानी के अंदर का जो बबल होता है। ठीक इसी तरीके से यहाँ पे भी क्या होता है, अगर कोई सॉलिड पार्टिकल है कुछ ज्यादा भारी हो गया वो जुड़ने के बाद तो, तो नीचे बैठ जाएगा, और हल्के हैं तो वो ऊपर आ जाएँगे। तो कह रहा है जब ग्रेविटेशनल फोर्स लगता है तो पार्टिकल तो मूव नीचे करेगा या ऊपर करेगा, ठीक है। When it moves upward it is called creaming. और जब वो पार्टिकल्स बहुत सारे ऊपर मूव करते हैं, पार्टिकल मतलब उसके ड्रॉप्स ग्लोब्यूल्स, तो वो क्या होती है, क्रीमिंग कहलाती है। And when it moves downward it is called sedimentation. और अगर ये नीचे बैठेंगे जैसे कि सस्पेंशन में था तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, सेडिमेंटेशन कहते हैं। क्लियर है? अब बात समझो, Creaming usually happens in oil in water emulsions. Mark करेंगे इसको, वन मार्क्स क्वेश्चन। क्रीमिंग किसमें होती है? ऑयल इन वाटर टाइप की emulsion में होती है। Sedimentation usually happens in water in oil type. Water in oil type में क्या होता है, सेडिमेंटेशन होता है। तो दोनों चीजें पॉसिबल है, ठीक है। द रेट ऑफ सेडिमेंटेशन और creaming is described by Stokes law. Class 11 में हमने स्टोक्स लॉ पढ़ा हुआ है कि ये वेलोसिटी होती है two R radius sigma rho G N eta. अब ये सब क्या है सर, क्या फिजिक्स पढ़ाने लगे क्या? <laughs> फिजिक्स नहीं पढ़ा रहा बेटा, ये समझाने के लिए बता रहा हूँ केवल, बस चाहो तो इसको छोड़ सकते हो यहाँ पे, लेकिन समझ लो बेटर है। Which the velocity of sedimentation, किस रफ्तार से वो नीचे बैठ रहे हैं, और क्रीमिंग या किस रफ्तार से वो ऊपर जा रहा है, ठीक है। Of a dispersed particle, dispersed particle जो है ग्लोब्यूल्स हैं वो किस रफ्तार से नीचे बैठ रहे हैं या ऊपर जा रहे हैं। ऑफ रेडियस आर, जिनका रेडियस आर है, and density rho, density is your rho नहीं sorry sigma. In a liquid of density rho, ये डेंसिटी है किसकी, सॉल्वेंट की, यानी कि कंटिन्यूअस फेज की। ये डेंसिटी है आगे वाली किसकी, आ, उसकी डिस्पर्स्ड फेज की, इंटरनल फेज की, ठीक है। एंड विस्कोसिटी ईटा, और इसकी विस्कोसिटी कितनी है, किसकी, कंटिन्यूअस फेज की विस्कोसिटी कितनी है, eta. And where G is the acceleration due to gravity. तो थोड़ा सा फिजिक्स का कॉन्सेप्ट है यहाँ पर, और कुछ नहीं है। तो कह रहा है अब देखो किस रफ्तार से क्रीम ऊपर जाएगी, यानी ग्लोब्यूल ऊपर जाएँगे तो क्रीम बनेगी, नीचे आएगा तो सेडिमेंटेशन होगा। तो हम फिलहाल बात करते हैं क्रीमिंग की। तो क्रीमिंग के लिए देखो जितना बड़ा रेडियस वेलोसिटी उतनी ज्यादा, जितनी ज्यादा डेंसिटी इसकी होगी, आ, किसकी, डिस्पर्स्ड फेज की, उतनी ज्यादा वेलोसिटी। अगर ये वैल्यू ज्यादा है तो माइनस करने में ये वैल्यू कम हो जाएगी। ईटा जितना ज्यादा वेलोसिटी उतनी कम, ये इनवर्स प्रोपोर्शन में है।
बात समझ में आ रही है? इनवर्स प्रोपोर्शन। अगर विस्कोसिटी डिस्पर्सन मीडियम की क्या है, ज्यादा है तो वेलोसिटी कम हो जाएगी, ऑब्वियसली बात है, उसके विस्कोसिटी ज्यादा गाढ़ा है तो जल्दी से ऊपर नहीं जा पाएगा। तो कह रहा है creaming may be defined as upward movement of dispersed globule. तो क्रीमिंग को हम डिफाइन कर सकते हैं upward movement of dispersed globule. जो ग्लोब्यूल उसके अंदर है डिस्पर्सन मीडियम के अंदर, उनका अपवर्ड मूवमेंट क्रीमिंग कहलाता है। To form a thick layer at the surface of emulsion, और emulsion के ऊपर एक मोटी सी लेयर बना लेगा। Creaming is temporary phase because it can be redistributed. Mark करेंगे इसको यहाँ पर, ये भी क्या है, हिला देंगे तो वापस से रीडिस्ट्रीब्यूटेड हो जाएगा बाय माइल्ड शेकिंग और stirring to get again the homogeneous emulsion, और वापस से क्या होगा, होमोजीनियस emulsion हमको मिल जाएगा। तो मार्क कर लेना बेटा किस केस में वापस से रीडिस्ट्रीब्यूशन हो सकता है। यहाँ पे पॉसिबल है, पहले वाले केस में पॉसिबल नहीं था, इरिवर्सिबल है ये। बाकी सब में क्या रीडिस्पर्सिबल आ रहा है। Okay, following approaches can be used to decrease creaming. अब हमको एक चीज समझ में आ गई है इस फॉर्मूले से, इस फॉर्मूले का पर्पस यही था कि क्या करें हम लोग कि क्रीमिंग ना हो, यानी कि वेलोसिटी गिराने के लिए इसको हम गाढ़ा कर दें, इसकी डेंसिटी को कम कर दें, रेडियस छोटे कर दें, किस तरीके से ग्लोब्यूल के रेडियस छोटे हो जाएं तो वेलोसिटी कम हो जाएगी क्रीम बनने की। बात समझ में आ रही है? तो बस वही बात है, ये क्वेश्चन तुम्हारे वन मार्क्स में आ सकता है कि बताओ ग्लोब्यूल को रेडियस बड़ा करेंगे छोटा करें, difference in density of disperse phase and continuous phase, इनका डिफरेंस ज्यादा होना चाहिए कम होना चाहिए, कम होना चाहिए तभी तो वी की वैल्यू क्या होगी, कम आएगी। Viscosity of dispersion medium eta, V is inversely proportional to one upon eta viscosity and storage condition, temperature तो फिर बात ही अलग हो गई। और रेडियस ऑफ ग्लोब्यूल यहाँ पे V is directly proportional to R, radius बढ़ेगा वेलोसिटी बढ़ेगी क्रीमिंग बढ़ेगी, वेलोसिटी कम क्रीमिंग कम, वेलोसिटी ज्यादा क्रीमिंग ज्यादा, इसका डिफरेंस जितना ज्यादा वेलोसिटी उतनी ज्यादा, विस्कोसिटी जितनी कम उतनी वेलोसिटी उतनी ज्यादा, तो विस्कोसिटी जितनी ज्यादा होगी डिस्पर्सन मीडियम की वेलोसिटी उतनी कम हो जाएगी, यानी क्रीम कम बनेगी। फिजिक्स होगी थोड़ी सी, परेशान मत हो, ठीक है। ये इनवर्स प्रोपोर्शनल डायरेक्ट प्रोपोर्शनल पढ़ा होगा थोड़ा बहुत तो याद होगा ना, ठीक है, सुन लिया मैंने, काफी बच्चों को याद है, जिन बच्चों को याद नहीं हो डायरेक्ट प्रोपोर्शनल और इनवर्स प्रोपोर्शनल रहता है बेटा, ठीक है ना। जो चीज डायरेक्ट प्रोपोर्शनल होती है उसके हिसाब से बढ़ता है, इनवर्स प्रोपोर्शनल होगा जैसे ये इनवर्स है, ये बढ़ेगा तो ये घटेगा, ठीक है ना, इनवर्स है। आगे आते हैं फेज इन्वर्जन। ये क्वेश्चन बेटा तुम्हारा आ सकता है दो तीन नंबर में बड़े आराम से। क्या है फेज इन्वर्जन, आओ देखें। Phase inversion means the change of one type of emulsion into other type. एक टाइप का emulsion को दूसरे टाइप में बदल जाना। Oil in water emulsion change into water in oil type, ये कैसे हो गया? Oil in water water in oil में बदल गया या इसका उल्टा हो गया, कैसे हो रहा है देखो। Due to following reason phase inversion take place. तो डेफिनेशन याद होगी फेज इन्वर्जन की, ठीक है ना, ये सारे अंदर के टर्म्स है, क्रीमिंग वगैरह, इन सब की डेफिनेशन याद होनी चाहिए। तो फेज इन्वर्जन क्या है, एक ऑयल इन वाटर का वाटर इन ऑयल में चेंज हो जाना या vice versa, water in oil का ऑयल इन वाटर में चेंज हो जाना। <laughs> ऑयल इन वाटर का वाटर इन ऑयल में चेंज हो जाना, या इसका उल्टा ऑयल इन वाटर का वाटर इन ऑयल का ऑयल इन वाटर में चेंज हो जाना, ठीक है। ओके, कैसे कैसे कर सकते हैं? By addition of electrolyte, electrolyte को ऐड करके, by changing the phase volume ratio, phase volume ratio यानी कि इसके अंदर पानी ज्यादा था ना, हम लोग क्या करेंगे, ऑयल ज्यादा कर देंगे, तो ये वाटर इन ऑयल में बदल जाएगा। By temperature change, by changing the emulsifying agent, या हम लोग इमल्सिफाइंग एजेंट को बदलते हैं। जैसे हमने देख रहे थे ऊपर जो इमल्सिफाइंग एजेंट थे, अलग-अलग के लिए अलग-अलग इमल्सिफाइंग एजेंट का इस्तेमाल होते हैं, ठीक है ना। तो अब the most stable range of disperse phase concentration is 30 से 60%, यानी कि जो डिस्पर्स फेज अगर हमारा 30 से 60% के बीच में है और बाद बाकी डिस्पर्सन मीडियम है तो, तो ये स्टेबल रहेगा। Otherwise if the amount of dispersed phase, जो डिस्पर्स फेज का अमाउंट है, अप्रोचेस और एक्सीड्स, अप्रोच करता है, बढ़ता है a theoretical maximum of 74%, 74% से ज्यादा of the total volume, then the phase inversion may occur. तो ये वैल्यू याद रखेंगे कि अगर मैं डिस्पर्स फेज का जो, अ, वॉल्यूम है, ठीक है ना, वो 74% ज्यादा कर दूं तो ये फेज इन्वर्जन हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन तुम्हारा 1 मार्क्स में आ सकता है। अब points to be considered during formulation of emulsion, ये जस्ट एक नॉलेज के लिए है कि जब हम emulsion बनाएँगे तो कौन-कौन से पॉइंट हमको कंसिडर करने हैं, सोचने हैं। हमें देखना पड़ेगा स्टेबिलिटी ऑफ एक्टिव इंग्रेडिएंट्स, जो एक्टिव इंग्रेडिएंट डाल रहे हैं उसकी स्टेबिलिटी के बारे में देखेंगे, स्टेबिलिटी ऑफ एक्सिपिएंट के बारे में सोचेंगे, विजुअल अपीयरेंस कैसा है, कलर कैसा है, ऑर्डर क्या रहेगा, विस्कोसिटी क्या रहेगी, loss of water and other volatile vehicle of component, पानी का लॉस कैसा होगा, कितना होगा, ठीक है, कंसंट्रेशन ऑफ इमल्सिफायर, जो इमल्सिफाइंग एजेंट है उसका कैसे, कितना कंसंट्रेशन रखना है, particle size distribution of dispersed phase, देखा था ना स्टोक्स लॉ लगा था, तो उसका साइज भी कंसिडर करना है, पीएच भी देखना है, टेम्परेचर तो बहुत जरूरी है, method and rate of cooling, किस तरह से हम उसे ठंडा करेंगे, किस तरीके से ठंडा करेंगे, टेक्सचर फील अपॉन एप्लीकेशन, लगाने पे बॉडी पर क्या टेक्सचर रहेगा, खुदरापन रहना चाहिए कि नहीं रहना चाहिए, माइक्रोबियल कंटेमिनेशन है कि नहीं है, रिलीज बायोअवेलेबिलिटी, ये सब चीजें चेक करेंगे, फेज डिस्ट्रीब्यूशन, फेज इन्वर्जन, इन सब चीजों को चेक करेंगे, ठीक है ना। तो ये तमाम चीजें हैं जस्ट समझने के लिए, not for exam point of view से इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट हाँ ये सब चीजें हम लोग क्या करते हैं, चेक करते हैं जब भी हम लोग एक emulsion को तैयार करते हैं। आगे आते हैं आइडेंटिफिकेशन टेस्ट। अब वही वाली बात आ गई कि मैंने कहा मेरे पास दो emulsion है, एक ऑयल इन वाटर है, एक वाटर इन ऑयल है। कैसे पता लगेगा कि ए और बी में से कौन सा ऑयल इन वाटर है या वाटर इन ऑयल टाइप से है? तो उसको टेस्ट, उसको हम पता लगाने के लिए चार तरह के टेस्ट करते हैं, ठीक है। एक है conductivity test, dye solubility test, dilution test, cobalt chloride test और फ्लोरोसेंट टेस्ट, पाँच टाइप के हैं, ठीक है ना। तो कह रहा है सिंस emulsion चाहे ऑयल इन वाटर हो या वाटर इन ऑयल टाइप है, लुक्स द सेम, एक जैसे दिखाई पड़ते हैं।
In appearance with naked eye, ठीक है, आंखों से देखेंगे तो एक समान दिखाई पड़ते हैं। देयरफॉर इसीलिए certain test have been developed, इसीलिए कुछ टेस्ट डेवलप किए गए हैं टू डिफरेंशिएट बिटवीन देम, जिससे कि हम उनके बीच में अंतर कर सकें। At least two test should be done, कम से कम दो टेस्ट करने हैं कंफर्मेशन के लिए, to reach the conclusive decision about the identity of the emulsion, कि ये emulsion हमारा यही है, ऑयल इन वाटर टाइप का ही है या वाटर इन ऑयल टाइप का ही है, तो कम से कम दो टेस्ट हम लोग परफॉर्म करते हैं तब जाकर के कंफर्म, कंफर्मेशन लेते हैं। तो कंडक्टिविटी टेस्ट सिंपल है। This test based on the basic principle that water, basic principle है कि वाटर क्या है, गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है। Therefore in case of oil in water emulsion this test will be positive. तो ऑयल इन वाटर टाइप में वाटर की क्वांटिटी बहुत ज्यादा होगी तो ये टेस्ट कैसा आएगा, पॉजिटिव, यानी कि कंडक्ट कर लेगा इलेक्ट्रिसिटी को, ठीक है ना। In this test an assembly consisting of a pair of electrodes, दो इलेक्ट्रोड्स रहते हैं रोड लोहे के, ठीक है, कनेक्टेड टू ए लैंप, वो लैंप से कनेक्ट कर दिए जाते हैं, डिप्ड इनटू एन emulsion, और फिर उसको हम emulsion में डिप कर देते हैं। If the emulsion is oil in water type the lamp glow, है ना, बीच में एक बैटरी भी रहती है। <laughs> तुम लोग कहोगे बैटरी तो लगाई नहीं, इस तरह रॉड लगा दी और यहाँ पर एक बैटरी लगा देते हैं और यहाँ पर एक बल्ब रहता है इस टाइप से, ठीक है ना। जब ये बल्ब को जल जाना चाहिए अगर ये ऑयल इन वाटर टाइप का होगा, ठीक है ना। और अगर वाटर इन ऑयल टाइप का होगा तो no glowing of lamp, lamp नहीं जलेगी। Dye solubility test, in this test when emulsion is mixed with the water soluble dye, जब हम इसमें क्या करते हैं, emulsion को मिक्स करते हैं एक वाटर सॉल्युबल डाई को, डाई में, such as amaranth and observe under microscope, ठीक है, वाटर सॉल्युबल डाई में डाला और उसे माइक्रोस्कोप में फिर देखा, हमने ड्रॉप लिए और माइक्रोस्कोप में देखने की कोशिश की स्लाइड के ऊपर। If the continuous phase red, अगर कंटिन्यूअस फेज रेड है then it means the emulsion is oil in water type, ठीक है ना, as water is the external phase and the dye will dissolve it in it to give colour. तो डाई तो पानी में डिसॉल्व हो जाती है वाली और लाल कलर दे देगी, तो अगर लाल दिखाई पड़ी माइक्रोस्कोप के अंदर तो, तो ये ऑयल इन वाटर टाइप है। Otherwise but if the scattered globules appear, अगर स्कैटर्ड छितरे हुए ग्लोब्यूल छोटे छोटे ग्लोब बने हुए होंगे इस डाई के, अलग अलग बिखरे हुए होंगे, तो इसका मतलब then it is water in oil type. Similarly if an oil soluble dye such as scarlet let C और सूडान थ्री इज एडेड, ठीक है, ऑयल सोल्यूबल कोई डाई ले लेंगे, ये तो वाटर सोल्यूबल डाई थी, अगर हमने कोई ऑयल सोल्यूबल डाई ले ली है स्कारलेट रेड या Sudan three is added to the emulsion and the continuous phase appear red, then it is water in oil emulsion. तो अगर वाटर इन ऑयल में होगा और याला डाई लिया हो तो ये तो ऑयल के अंदर घुल जाते हैं, तो इस बार हमको वो रेड दिखाई पड़ेगा, कौन, सॉल्वेंट रेड दिखाई पड़ेगा। हमें डाई तो पता ही है कौन सी है, अगर ये रेड डालने पे हमें वो रेड अपीयर होगा तो वो क्या है, वाटर इन ऑयल टाइप है। क्लियर है?
Now dilution test. In this test the emulsion is diluted either with oil और वाटर। हम लोग उसे डाइल्यूट करेंगे, यानी कि उसके अंदर और क्वांटिटी ऐड करते जाएँगे, ठीक है। फेज इन्वर्जन हो गया तो वो चीज नहीं है, और नहीं हुआ तो वो चीज है। कैसे मतलब समझो, सिंपल सा concept. Water in oil type है, इसके अंदर मैं क्या डालता जा रहा हूँ, ऑयल डालता जा रहा हूँ। ऑयल डालता रहूँगा तो फेज इन्वर्जन नहीं होगा, क्योंकि ये ऑयल क्या है मेरा ज्यादा क्वांटिटी में है, और इसी में अगर मैं वाटर डालता चला जाऊँगा तो क्या होगा, फेज इन्वर्जन हो जाएगा। समझो बात को। If the emulsion oil in water type and it is diluted with water, oil in water type है और इसको मैं पानी से ही क्या कर रहा हूँ, डाइल्यूट कर रहा हूँ, इट विल रिमेन स्टेबल, ये स्टेबल रहेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। As water is the dispersion medium, क्योंकि वाटर डिस्पर्जन मीडियम है, वाटर खुद सॉल्वेंट के रूप में यानी कि ज्यादा क्वांटिटी में, और पानी डालूँगा तो इसमें emulsion में कोई चेंजेस नहीं देखने को मिलेंगे। But if it is diluted with oil the emulsion will break. अगर ऑयल डालूँगा तो emulsion क्या कर जाएगा, ब्रेक कर जाएगा, as oil and water are not miscible with each other. अब क्योंकि ऑयल और पानी तो मिसिबल है नहीं, तो वो क्या कर जाएगा, ब्रेक कर जाएगा। Oil in water emulsion can easily be diluted with aqueous solvent, whereas oil, uh, water in oil emulsion can be diluted with oily liquid. तो सिंपल सी बात बोल रहा है, जो जिस टाइप का है, जिसमें डिस्पर्जन मीडियम जिस टाइप का है वही चीज डालेंगे तो कोई चेंजेस नहीं आएँगे। डिस्पर्जन मीडियम जिस चीज का है, अगर वाटर है इसमें ऑयल डालेंगे तो वो ब्रेक कर जाएगा, और ऑयल है वाटर डाल देंगे तो ब्रेक कर जाएगा। सिंपल सी बात क्लियर हो गई। नाउ कोबाल्ट क्लोराइड टेस्ट, ये क्या है? आप filter paper soaked in cobalt chloride, एक फिल्टर पेपर लूँगा, लैब में जो अपना होता है उसको कोबाल्ट क्लोराइड में डिप करके सोक कर दूँगा। Solution is added to the emulsion, और फिर उसको मैं emulsion में डालूँगा, ठीक है। हम्म, a filter paper soaked in cobalt, uh, cobalt chloride solution is added to the emulsion, उसको मैं emulsion में डाल के सुखा दूँगा। If it turns from blue to pink, अगर वो ब्लू से पिंक हो गया, indicating that the emulsion is oil in water type. Simple सा टेस्ट है ये। If there is no color change occur, it indicate that the emulsion is water in oil type. This identification test may fail if emulsion is unstable or break in presence of electrolyte. ठीक है ना, तो ये समझ गए कि कोबाल्ट क्लोराइड में, अ, किस कलर में कौन सा, अ, emulsion रहेगा, ठीक है। कोई कलर नहीं है तो वाटर इन ऑयल टाइप, और ब्लू से पिंक हो जाएगा तो ऑयल इन वाटर टाइप। तो ये और साथ साथ में कह रहा है ये टेस्ट फेल हो सकते हैं अगर emulsion अनस्टेबल है या ब्रेक कर जाएगा इलेक्ट्रोलाइट की मौजूदगी में, तो ये टेस्ट मेरा फेल कर जाएगा, ठीक है ना। ओके, फ्लोरोसेंट टेस्ट, फ्लोरोसेंट समझते हो, चमक मारना। If an emulsion on exposure to ultraviolet radiation, अगर मैं उसके अंदर से अल्ट्रावायलेट लाइट को गुजारूं, shows continuous fluorescence under microscope, then it is, और वो फिर जो सोल्यूशन है वो क्या दिखा रहा है, कंटिन्यूअस फ्लोरेसेंस, चमक दिखा रहा है माइक्रोस्कोप के अंदर। जब मैं उसको ऑब्जर्व करता हूँ तो ये वाटर इन ऑयल टाइप होगा। And if it shows only spotty fluorescence, धब्बेदार, तो ये ऑयल इन वाटर टाइप होगा। सिंपल से टेस्ट है। This test can only be used when the oil has property of fluorescence. ये तभी हो पाएगा टेस्ट अगर ऑयल के अंदर फ्लोरेसेंस वाली प्रॉपर्टी होंगी तो, अदरवाइज नहीं हो पाएगा। क्लियर है बातें? अब कंपोनेंट्स की बात कर ले हमेशा की तरह, तो <coughs> ऑब्वियसली बात है emulsion में दो कंपोनेंट होते हैं, एक ऑयल फेज होता है और एक एक्वस फेज होता है। एक्वस में तो पानी होता है, ऑयल फेज में मिनरल ऑयल, एडिबल ऑयल, हम लोग कुछ भी यूज कर सकते हैं। इमल्सिफाइंग एजेंट हो सकता है अकेसिया ट्रैगन, जिसका हम ऊपर भी यूज भी, बात भी कर चुके हैं। ऑक्सिलरी इमल्सिफायर, ये एक क्वेश्चन आ सकता है वन मार्क्स में। ये क्या होते हैं? ऑक्सिलरी मतलब होता है सहायक, ऑक्सिलरी का मतलब क्या होता है? सहायक। तो ऑक्सिलरी इमल्सिफायर क्या है? They are normally themselves incapable of forming stable emulsion. ये खुद से तो स्टेबल emulsion नहीं बना सकते, but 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 their ability to function as thickening agent, but इनकी क्षमता क्या है? थिकनिंग एजेंट, गाढ़ा गाढ़ा कर देते हैं। Help in stabilising the emulsion, उस गाढ़ेपन की वजह से क्या करते हैं ये emulsion को इनडायरेक्टली स्टेबल करते हैं। ये खुद खुद एज अ इमल्सिफाइंग एजेंट की तरह काम नहीं करेंगे, लेकिन जो इनकी थिकनिंग एजेंट वाली प्रॉपर्टी है उसकी वजह से उसको हेल्प करते हैं। एग्जाम्पल क्या है? Bees wax, wool fat, wool alcohol etcetera. Anti microbial preservative का इस्तेमाल होता है, ऑब्वियसली बात है, एंटी माइक्रोबियल जो माइक्रोब्स को ग्रो होने नहीं देगा। Phenol, chlorocresol, phenoxy ethanol, benzyl alcohol, benzoic acid. Antioxidant का इस्तेमाल होता है, gallic acid, propyl gallate, ascorbic acid, sulphites, L tocopherol, sweetening agent sucrose, polyhydric alcohol, sorbitol वगैरह वगैरह। फ्लेवर एंड परफ्यूम्स का इस्तेमाल होता है। क्लियर है बातें? नाउ तो ये सारे क्या है इसके अंदर कंपोनेंट्स जो emulsion के अंदर इस्तेमाल होते हैं। अब जब हमारे पास emulsion बनकर तैयार हो गया है तो हमको भैया कुछ चीजें चेक करनी है कि क्या ये हमारा emulsion सही है। तो हम लोग क्या करते हैं, क्वालिटी कंट्रोल टेस्ट करते हैं। किस किस चीज के लिए टेस्ट करते हैं? पार्टिकल साइज के लिए और पार्टिकल काउंट। ठीक है, तो कह रहा है determination of change in the average particle size और size distribution of droplet is an important parameter used for evaluation of emulsion. हम लोग क्या करते हैं, particle size change in the average particle size, मतलब सारे कंडीशन सेट करते हैं और फिर देखते हैं एक ऑन एन एवरेज कितना पार्टिकल साइज में चेंजेस आ रहे हैं, और the size distribution of droplets, ठीक है ना, जो ड्रॉपलेट का साइज का डिस्ट्रीब्यूशन है, ठीक है ना, is an important parameter used for evolution of emulsion. तो साइज कितना चेंज हो रहा है और साइज का क्या डिस्ट्रीब्यूशन है, कितने पार्टिकल, किस साइज के पार्टिकल उसके अंदर डिस्ट्रीब्यूट हो रखे हैं। It is perform by optical microscopy, जो हमने सस्पेंशन में देखा था, इस तरह से एक माइक्रोस्कोप ट्यूब लगा देते हैं, कैमरा लगा देते हैं और क्या करते हैं, सस्पेंशन में डालेंगे इस तरीके से, या सस्पेंशन के ड्रॉप्स को हम लोग रखते हैं माइक्रोस्कोप के अंदर। तो इस टाइप से हम लोग optical microscopy sedimentation by using Anderson apparatus and Coulter counter apparatus. Apparatus है हमारे पास, प्रॉपर चेकिंग करने की मशीन है, उसकी हेल्प से हम लोग इसको चेक करते हैं। डिटर्मिनेशन ऑफ विस्कोसिटी है ना, कितना गाढ़ा है। It is done to assess the change that might take place during ageing, मतलब समय के साथ, एजिंग मतलब बुढ़ापा, कि हम उसको स्ट्रेस सिचुएशन देते हैं, टेम्परेचर को बढ़ाएँगे घटाएँगे तो एजिंग करवाते हैं जल्दी जल्दी, और फिर देखते हैं उसकी विस्कोसिटी में क्या चेंजेस हो रहे हैं। Emulsions exhibit non Newtonian type of flow characteristics. अब ये नॉन न्यूटोनियन बेटा सिर्फ एक वर्ड है, न्यूटोनियन के कुछ लॉज हैं जो कि आइडियल फ्लूइड पे लगते हैं, ठीक है, थोड़ी सी फिजिक्स है यहाँ पर। तो ये नॉन न्यूटोनियन है, केवल एक टर्म अभी याद कर लेना, यहाँ पर डिटेल में नहीं जाएँगे। और एक चीज, विस्कोसिटी नापने के लिए हम लोग viscometers used, example cone and plate viscometers, किस चीज का इस्तेमाल करते हैं। Determination of phase separation, phase separation may be observe visually और by measuring the volume of the separated phase. हम लोग कितना फेज सेपरेट हो रहा है उसका वॉल्यूम चेक कर लेंगे या आँखों से देखेंगे तो फेज सेपरेशन का पता चलेगा। Determination of electrophoretic properties, zeta potential वगैरह यहाँ पे भी होता है, ठीक है ना। Determination of electrophoretic property like zeta potential is useful for assessing flocculation since electrical charge on particle influence the rate of flocculation. Zeta potential वही चार्जेस का पता करते हैं जैसे कि सस्पेंशन में था। Stability testing, stability testing of emulsion involve determining ability at long term storage condition, accelerated storage condition, freezing and thawing condition. तो हम लोग देखते हैं कि कितना स्टेबल है, एक लंबी स्टोर रखने पर वो कितने दिनों तक स्टेबल रहता है। दूसरा accelerated storage condition, storage condition को हम एक्सेलरेट करते हैं, थोड़ा सा हीट बढ़ा देंगे, ऐसी ऐसे सिचुएशन में रखते हैं जिससे कि क्या है उसकी जो स्टोरेज कंडीशन थोड़े से एक्सट्रीम कंडीशन में लेके जाते हैं कि कहाँ तक ये स्टेबल रहता है। फ्रीज एंड थॉइंग, जमाएँगे पिघलाएँगे, जमाएँगे पिघलाएँगे, देखेंगे कि वो स्टेबल है या नहीं है। तो इस टाइप से तमाम तरीके हैं इनके क्वालिटी, अ, क्या कहते हैं, quality control test for emulsion, कि क्या मेरा emulsion जो बना है वो सही बना, और सही बना है तो कहाँ तक, किस हद तक वो क्या कर सकता है, स्टेबल रह सकता है। ये तमाम बातें हम लोग यहाँ पर देखते हैं। पैकेजिंग ऑफ emulsion की बात करें तो अगेन यहाँ पर सिंपल सी बात है, depending on the use emulsion should be packed in suitable container. जिस टाइप का यूज है उस हिसाब का कंटेनर इस्तेमाल कर लेंगे। Emulsions meant for oral use are usually packed in a well filled bottles having an air tight closure. अगर पीने के पर्पज से है तो उसी हिसाब से बोतल लेकर के उसे वेल क्लोज रहनी चाहिए, उसमें इस्तेमाल कर लेंगे। Light sensitive product are packed in amber colour bottle. अगर मेरा, अ, emulsion लाइट से सेंसिटिव है लाइट के लिए तो उसे एम्बर कलर बोतल जो ब्राउनिश सी रहती है हमारी, ब्लैक ब्राउनिश सी रहती है। For more viscous emulsion wide mouth bottle should be used. अगर बहुत गाढ़ा है तो थोड़े से चौड़े मुंह की बोतल का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है ना। Labelling of emulsion, The label on emulsion should mention that these product must be shaken thoroughly before use. Obviously बात है, emulsion है तो उसको लिखा रहेगा कि सस्पेंशन हो emulsion हो, अच्छे से हिलाइए इस्तेमाल करने से पहले, ठीक है ना। External use product should be clearly mention on their label that they are meant for external use only. देखा होगा जिन सस्पेंशन को बॉडी वॉडी पे लगाने के लिए होते हैं उसमें साफ साफ थोड़ा बड़ा लिखा रहता है फॉर एक्सटर्नल यूज ओनली, तो ये इनके लेवल पे मेंशन रहेगा। तो बेटा क्वेश्चन आ सकता है कि बताओ emulsion या सस्पेंशन के लेवल पे क्या खासियत है, क्या क्या होना चाहिए। तो ये दो चीजें हैं जो रहनी चाहिए। Storage, emulsion should be stored in cool place, ये ठंडी जगहों पर रहनी चाहिए, मतलब लगभग वही रहता है आठ से पच्चीस डिग्री के टेम्परेचर का। Refrigeration should be avoided, refrigeration मतलब उन्हें जमाना नहीं है, फ्रीजर में नहीं रखना है, ठीक है। As this low temperature can adversely affect the stability of preparation, low temperature में रखने से उसकी जो स्टेबिलिटी है वो अफेक्ट हो सकती है। क्लियर है? ओके, तो ये emulsion का चैप्टर हमारा खत्म हो जाता है। थोड़ा सा लेंदी था बट समझना जरूरी था, क्योंकि इसके ऊपर तभी तुम इसके आंसर्स लिख पाओगे। बात समझ में आ रही है ना? पढ़ करना क्या तुमको, पढ़ते जाना है, रिवाइज करते जाना है, और पीडीएफ का लिंक इस, अ, वीडियो के, अ, उसमें मिल जाएगा। ये मेरा नंबर है, कोई प्रॉब्लम आती है, ये अपनी एप्लीकेशन है, इसका यूज करना चाहते हो तो। और वो हमेशा की तरह जो मैं बात बोलता हूं, पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो। All the best.